नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि ये सभी क्लासें आपकी UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए ली जा रही हैं। और आप लोगों के मन में ये भी सवाल रहता है कि अगर आप लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो क्या इन क्लासों को पढ़ सकते हैं? तो आप लोगों के पास अगर टाइम है तो आप लोग ज़रूर पढ़िएगा और इतना यकीन मानिएगा आप लोग। और अगर आप लोगों ने अपनी परीक्षा के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे भी होंगे तो आप लोगों को ये बात मालूम भी होगा कि इस क्लास से बाहर आपके क्वेश्चंस जाने वाले नहीं हैं। अगर इस चैप्टर से आपकी परीक्षा में कोई क्वेश्चंस पूछा जाता है, और हर साल आप देखेंगे एक दो क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं, जो गांधीवादी आंदोलन हो या राष्ट्रीय आंदोलन जिसे आप लोग कह देते हैं। तो इसमें जो बीच में घटनाएँ घटी है ना 1915 से लेकर 1935 के बीच, इनसे क्वेश्चंस आते रहते हैं, दो तीन क्वेश्चंस, चाहे आप लोग MPPSC की तैयारी कर रहे हो, UPPCS, Bihar PCS, Chhattisgarh, Rajasthan, तमाम स्टेट PCS एग्जाम होते हैं, उनमें भी आती रहती है। और UPSC का प्रीलिम्स आप लोगों ने देखा होता उसमें भी आती रहती हैं। और साथ में आप देखिए प्रीलिम्स में फ़ायदा देंगी क्लासें, मुख्य परीक्षा में भी आपको काफ़ी मददगार साबित होंगी। और एक जानकारी यहाँ, अगर आपके पास टाइम है और सिविल सर्विस और स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग NCERT जितने बार हो सके ज़रूर पढ़िएगा, उसके बिना कुछ नहीं होने वाला। एक बेस आपका मजबूत होगा वहाँ से। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी तक हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास कवर कर चुके हैं, मध्यकालीन भारत का भी, अब हम लोग आधुनिक भारत के इतिहास पर बात कर रहे हैं। और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने भारत में जो क्रांतिकारी आंदोलन हुए ना, उस पर विस्तार से बात की थी। और आज हम लोग भारत के जो राष्ट्रीय आंदोलन है, जो गांधी का आंदोलन है, उस पर हम लोग बात करेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 1915 में गांधी जी हमारे देश में आ चुके थे। तो आज की इस क्लास में हम लोग क्या-क्या बात करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग एक इस राष्ट्रीय आंदोलन की पृष्ठभूमि जानने की कोशिश करेंगे, फिर हम लोग गांधी के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, क्योंकि गांधी जी के बारे में बात हो रही है। फिर हम लोग गांधीवादी दर्शन पर भी बात करेंगे, और इस तरह के क्वेश्चंस गांधीवादी दर्शन से आपकी परीक्षा में आते रहते हैं, मुख्य परीक्षा में पूछ लेता है, निबंध में पूछ लेता है, इंटरव्यू में भी पूछ लेता है। और उसके बाद हम लोग गांधीवादी आंदोलनों की क्या रणनीति रही है, एक आपने सुना होगा संघर्ष विराम संघर्ष, उस पर भी बात करेंगे। और जो प्रारंभिक आंदोलन हुए, जैसे चंपारण का हो गया आंदोलन, अहमदाबाद मिल हड़ताल हो गई, या आप देखिए Kheda Satyagraha हो गया, या फिर आप देखिए प्रथम जन आंदोलन, असहयोग आंदोलन, इस पर भी बात करेंगे। असहयोग आंदोलन की पृष्ठभूमि क्या रही है उस पर भी बात करेंगे। 1919 का जो अधिनियम आता है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जानते हैं, उस पर बात करेंगे। Rowlatt Act के बारे में जानेंगे। Jallianwala बाग हत्याकांड आप सभी जानते हैं 13 अप्रैल 1919 में होता है। खिलाफत का मामला, या फिर आप देखिए असहयोग आंदोलन किस तरह से शुरू होता है और इसकी समीक्षा भी करेंगे हम लोग। असहयोग आंदोलन की आलोचना भी की जाती है इसकी, और इसकी क्या उपलब्धियां रही हैं उस पर भी बात कर लेंगे। खिलाफत और गांधी जी के बारे में बात करेंगे, खिलाफत आंदोलन का क्या प्रभाव पड़ा है और जो विराम काल रहता है उस पर भी बात कर लेंगे हम लोग। स्वराज के बारे में आप लोग सुने होंगे, उस पर भी बात करेंगे हम लोग, ठीक है। और Simon Commission हो उसकी रिपोर्ट पर, फिर आप देखते हैं Nehru Report आती है उसे भी देखेंगे। जिन्ना जिन्ना के चौदह सूत्र क्या होते हैं उस पर भी बात करेंगे। फिर आप देखेंगे सविनय अयोध्या आंदोलन होता है उसे भी हम लोग देखेंगे और गोलमेज सम्मेलन की की बात करेंगे। और आप देखते हैं गांधी जी के द्वारा ग्यारह मांगे रखी जाती है, वो क्या थी उन्हें भी देखेंगे। गांधी इरविन समझौता होता है उस पर भी बात करेंगे। और कराची अधिवेशन होता है, मौलिक अधिकारों की मांग होती है, ये सब भी देखेंगे। और सविनय अयोध्या का दू, दूसरा चरण चलता है, फिर आप देखते हैं उसकी सीमाएं क्या रही हैं, उपलब्धियां क्या रही हैं। सांप्रदायिक पंचाट पूना समझौता होता है 1932 में, उसे भी देखेंगे। इतनी घटनाओं पर हम लोग बात करेंगे। और इन सब की क्लासों के लिए आपकी एक सेपरेट प्ले लिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। और इसमें प्रीलिम्स का जो आपका सिलेबस है ना पूरा पूरा कवर रहेगा, इनमें एक एक क्लास आपको मिल जाएगी। तो वहाँ जाकर आप लोग जरूर देखिएगा और क्रम से सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी। और आपके जो सवाल हुआ करेंगे उन के उनके बारे में भी पूछ लिया करिएगा, समझ रहे हैं, सवाल भी मायने रखते हैं आप लोगों के। तो सबसे पहले तो हम लोग इसकी एक पृष्ठभूमि देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में गांधी जी का उद्भव एक महत्वपूर्ण घटना के रूप में माना जाता है। उन्होंने तत्कालीन भारतीय राजनीति में एक नई विचारधारा का सूत्रपात किया और कांग्रेस की ढुलमुल नीतियों की निंदा करते हुए अन्याय का दृढ़ता से विरोध करने का आह्वान किया। और गांधी जी के पास आप देखिए कि इतने सालों का अनुभव था, दक्षिण अफ्रीका में किस तरह से उन्होंने आंदोलन किया, किस तरह से सफलता पाई, वो भी उनके पास अनुभव था। और गांधी जी ने 1915 में भारत आगमन के बाद राष्ट्रीय आंदोलन को अहिंसा और सत्याग्रह जैसे दो अचूक शस्त्रों से लैस किया। और आप देखिए कि कई लोग, जब कोई व्यक्ति आप देखिए कि विदेशों में अपना झंडा गाड़ देता है या सफलता पा लेता है, तो जब वो भारत में लौटता है तो उसकी लोग बात भी ज़्यादा सुनते हैं। तो गांधी जी के साथ भी ऐसा ही हुआ कि अंग्रेजों को आप देखिए दक्षिण अफ्रीका में झुका दिया, तो भारत में देखिए लोग उनकी तरफ एक तरह से आकर्षित होने लगे। और यहाँ तक कहा जाता है कि गांधी जी जब कहीं जाते थे तो लोग उन्हें देखने आते थे कि गांधी जी आखिर दिखते कैसे हैं। और उसके बाद आप देखेंगे कि जिसका वे सफल प्रयोग कर अपने दक्षिण अफ्रीका प्रवास के दौरान कर चुके थे। गांधीवादी आंदोलन की मुख्य दो प्रवृत्तियां दिखाई देती हैं। पहली तो आप देखिए स्थानीय मुद्दों पर आधारित विभिन्न वर्गों की समस्याओं का समाधान कर उन्हें राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ना है। आप लोग सोच लीजिएगा, आप सोचिए कि अगर स्थानीय लोगों की अलग समस्याएं हैं और राष्ट्रीय स्तर की अलग समस्याएं हैं, आप सोचिए कि अगर राष्ट्रीय आंदोलन में आपको उनका सहयोग चाहिए तो उनकी स्थानीय समस्याओं को भी तो ध्यान में रखना होगा, उसके समाधान की भी तो बात करनी होगी, तभी तो वो आप लोगों के साथ जुड़ेंगे। अगर आप सोचिए राष्ट्रीय स्तर की केवल बातें करते रहेंगे तो वो नहीं जुड़ेंगे। तो गांधी जी ने इस तरह भी ध्यान दिया। हिंदू मुस्लिम एकता द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन के जनाधार को व्यापक बनाया, यानी कि हिंदू मुस्लिमों में जो खाई बढ़ती जा रही थी, फूट डालो राजकरी की नीति अपनाई जा रही थी, उसे भी पाटने की कोशिश गांधी जी ने की। गांधी जी ने भारत में अहिंसा और सत्याग्रह का सफल प्रयोग चंपारण में किया। और चंपारण बिहार की बात हो रही है, और ऐसा कहा जाता है देखिए कि चंपारण को गांधी की जरूरत थी और गांधी को चंपारण जैसी किसी आंदोलन की जरूरत थी। और खेड़ा आपका 1918 में होता है, अहमदाबाद आपका 1918 में होता है, ये आंदोलन भी किए। और इसके बाद आप देखेंगे 1920 से लेकर 1922 तक खिलाफत आंदोलन शुरू किया और हिंदू मुस्लिम एकता द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन को एक नया आयाम दिया। गांधी जी ने असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व कर जनसाधारण को राष्ट्रीय आंदोलन से भी जोड़ा। और अंत में आप देखेंगे भारत छोड़ो आंदोलन द्वारा भारत की स्वतंत्रता का मार्ग प्रशस्त किया। और गांधी जी के बारे में एक देख लीजिए, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में इनका जन्म होता है और इनके पिता का नाम करमचंद गांधी, पोरबंदर रियासत के एक दीवान हुआ करते थे। माता का नाम आप देखेंगे पुतली बाई। अगर आप लोगों के पास टाइम है तो इनकी Biography जरूर पढ़िएगा। और मुझे लगता है कि जितनी सच्चाई अपने बारे में इन्होंने लिखी हुई है, दुनिया के कोई इंसान अपने बारे में इतना सच नहीं लिख सकता है। पुतलीबाई इनकी माता का नाम, कस्तूरबा इनकी पत्नी का नाम, गोकुलदास मकानी की पुत्री थी। प्रारंभिक शिक्षा अल्फ्रेड हाई स्कूल राजकोट से करते हैं। 1888 में वकालत पढ़ने इंग्लैंड चले जाते हैं, जहां उन्होंने शाकाहारी शाकाहारी क्लब में भी खोला और वहां भी इन्हें बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा। अठारह सौ तिरानवे में एक मुस्लिम व्यापारी अब्दुल्ला के वाद में पोर्ट नेटाल दक्षिण अफ्रीका गए, यानी कि इनका केस लड़ने के लिए एक तरह से गांधी जी, ठीक है।
उसके बाद आप देखेंगे 1899 में बुआर युद्ध में गांधी जी ने अपने ग्यारह सौ साथियों के साथ अंग्रेजों की मदद की और गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों के अन्य भारतीयों के अन्याय पंजीकरण के विरुद्ध आंदोलन चलाया और सत्याग्रहियों के परिवारों के रहने उन्हें निर्वाह वृत्ति देने के लिए ट्रांसवाल में ट्रॉल टाल स्टॉप होम भी खोला। इस फार्म की जर्मनी वास्तुकार कॉलिन बाक्स ने जमीन दी थी। गांधी जी ने नटाल नटाल भारतीय कांग्रेस का गठन किया और इंडियन ओपिनियन नामक पत्र भी निकाला इन्होंने। Lord Hardinge, Gandhi ji, Gokhale, C F Andrews से बातचीत के बाद दक्षिण अफ्रीका सरकार ने भारतीयों की मुख्य मांगें भी मान ली थी। और 9 जनवरी 1915 को गांधी जी अपने सहयोगियों के साथ बंबई पहुंचते हैं और प्रवासी दिवस मनाया जाता है 9 जनवरी को। आप सभी जानते हैं गांधी जी के इसी दिन आने की वजह से। पर्ल बक में ने गांधी जी को वॉइस ऑफ कॉन्स कॉन्साइंस से कहा और गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे। और ऐसा कहा जाता है कि गोपाल कृष्ण गोखले की सलाह पर ही गांधी जी ने देश भर की यात्रा की थी। अब बात करते हैं हम लोग गांधी के दर्शन की। तो आप देखेंगे महात्मा गांधी के कोई मौलिक विचारक नहीं थे, लेकिन उनकी विचारधारा अपने जीवन, धर्म, समय की परिस्थितियों और सामाजिक एवं राष्ट्रीय समस्याओं और अन्य धर्मों तथा दार्शनिकों के विचारों का प्रभाव पड़ा, जिसके आधार पर उन्होंने अपना व्यवहारिक दर्शन प्रस्तुत किया। और महात्मा गांधी कोई राजनीतिक दार्शनिक भी नहीं थे, इसलिए उनकी तुलना प्लेटो, रूसो, ईगल, मिल आदि दार्शनिकों से भी से नहीं की जा सकती है। उनकी तुलना महात्मा बुद्ध और सुकरात से की जा सकती है। और वैसे आपको मालूम होगा कि अहिंसा की बात महात्मा बौद्ध महावीर स्वामी ने पहले ही कर दी थी। और उनकी तुलना अब देखिए महात्मा बुद्ध और सुकरात से की जा सकती है। वास्तव में गांधी जी एक व्यवहारिक पुरुष और कर्मयोगी थे। व्यवहारिक पुरुष ये कहने का मतलब होता है कि आपके व्यवहार में जिस तरह की घटनाएं घटती हैं उनसे आप लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं। अब गांधी जी को यह समझ में आ गया कि दक्षिण अफ्रीका में अगर अंग्रेजों को झुकाया जा सकता है तो भारत में क्यों नहीं झुकाया जा सकता है। उनका दर्शन एक जीवन दर्शन है जिसमें सत्य और अहिंसा का प्रमुख स्थान है। और आप देखेंगे कि उन्होंने अन्याय के विरोध के लिए प्रयोग किए गए अपने तरीके को सत्याग्रह का नाम दिया। निर्भीक निर्भीकता उनकी सत्याग्रह का आवश्यक अंग था। अब आप में से कई लोग कहते रहते हैं, मैंने भी सुना है कई लोगों के मुँह से तो, कि गांधी जी कहते थे कि एक गाल करिए दूसरा गाल कर दीजिए अगर कोई एक गाल पर तमाचा देता है। आज के समय में परिस्थितियां बदल चुकी हैं, बिल्कुल बदल चुकी हैं। लेकिन उस समय आप देखिए आपके गाल पर अगर कोई तमाचा दे देता था और आप दूसरा गाल कर देता था तो आप देखिए वो रात में सोचता था, उसे अपना एक तरह से गिलानी होती थी, अपनी अंतरात्मा झकझोरती थी। आज परिस्थिति बदल चुकी है। और अहिंसा की बात इसलिए करते थे क्योंकि एक आपने देखा है कि अभी हाल ही में किसान आंदोलन हुआ है हमारे देश में तीन कृषि कानूनों को लेकर। आप देखिए वो अहिंसा पूर्वक हुआ है, तब जाकर आप देखिए सफल हुआ है, सरकार को झुकना पड़ा है और वो कृषि कानून वापसी लेने पड़े हैं।
लेकिन अगर आप देखिए कि हिंसक तरीके से आंदोलन होता तो दो मिनट ना लगते, उस आंदोलन को खत्म कर दिया जाता, क्योंकि सरकार भी आप देखिए उसी मतलब रूप में जवाब देती हिंसा का हिंसा से। तो यही ताकत है आप देखिए अहिंसा आंदोलन का, अहिंसा तरीके से किया गया आंदोलन का। सत्य के सच्चे पुजारी के रूप में उनका विश्वास था कि सत्य ईश्वर है और ईश्वर सत्य है और ईश्वर मानवता का प्रेम है और प्रेम ही ईश्वर है। अहिंसा उनके सत्याग्रह का परम आवश्यक अंग था और अहिंसा का अभिप्राय अन्यायी के आगे चुपचाप झुक जाना नहीं था, अपितु अपनी आत्मा को अन्यायी की इच्छा के विरुद्ध लड़ाना था। उनकी पित, उनके प्रति घृणा नहीं, प्रेम, अहिंसा और दया की भावना से, जिससे उनकी उनकी आत्मा प्रभावित हो सक हो जाए और उसका हृदय परिवर्तन हो जाए। लेकिन आज की परिस्थिति बदल गई बदल गई है। आज आप देखते हैं कि हृदय क्या परिवर्तन होता है। हृदय हो तभी तो परिवर्तन होगा। वह अंग्रेजों के विरुद्ध नहीं थे, उनकी साम्राज्यवादी नीतियों के विरोधी थे और इसकी जड़ में उनका यह विश्वास था कि मनुष्य की प्रकृति मूलतः अच्छी है और एक अन्यायकारी का मन सत्याग्रहियों के आत्म बलिदान से स्वतः बदल जाएगा और अंत में सत्य अर्थात न्याय की ही विजय होगी। वो कहते हैं ना कि सत्य की जीत होती है अंत में, झूठ कितना भी दिखावा कर ले। फिर आप देखिए कि गांधी जी के व्यक्तिगत दर्शन का सार था कि मानव जीवन का अंतिम लक्ष्य सत्य की प्राप्ति है और अंतिम समय अंतिम सत्य की प्राप्ति कठिन है। ऐसे में प्राप्त सत्य के आधार पर नैतिक कार्य संपन्न करने चाहिए और प्रारंभिक चरण में ब्रिटिश साम्राज्य पर अपनी नैतिक आस्था उन्होंने इसी आधार पर की थी। ब्रिटिश राज न्याय पर आधारित है और उनका विश्वास ये भी था कि ब्रिटिश सरकार द्वारा लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना संभव होगी और पश्चिमी उदारवादी तत्वों, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का प्रसार करने वाली ब्रिटिश सरकार भारतीयों को प्रथम विश्व युद्ध के बाद उत्तरदायी सरकार स्थापित करने में मदद देगी। एक तो आप देखिए अंग्रेज गांधी जी दक्षिण अफ्रीका हो, अंग्रेजों से काफ़ी करीब रहे हैं। उन्हें लगता था कि जिस तरह से वो अपने लोगों को आज़ादी देते हैं, स्वतंत्रता देते हैं, हमारे लोगों को भी देंगे। और इसीलिए आप देखते हैं कि पहले विश्व युद्ध में गांधी जी अंग्रेजों की मदद करते हैं, सेना में भर्ती के लिए लोगों को प्रेरित करते हैं कि अंग्रेजों की मदद करिए, उसके बाद वो हमें कुछ देंगे। और इसलिए युद्ध में कांग्रेस ने राजभक्ति का पर्याप्त परिचय दिया। महात्मा गांधी जी ने स्थान स्थान पर जाकर लोगों को सेना में भर्ती और युद्ध के लिए प्रयत्न करने की प्रेरणा दी। उन्होंने इसी आधार पर प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश राज को अपना नैतिक समर्थन प्रदान किया और प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति पर अंग्रेजों की नीतियों पर आए परिवर्तन से उपजे असंतोष और ब्रिटिश दमनात्मक कार्रवाई को गांधी जी ने अनैतिक बनाया। यानी कि हमारा अगर हम आप पर भरोसा करें, आंख बंद करके भरोसा करें, तो आपका भी तो कर्तव्य बनता है कि उस भरोसे को ना तोड़ा जाए। और गांधी जी चाहते थे कि एक तरह से जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म होगा, अंग्रेजों की जीत होगी, तो वो कुछ कदम तो उठाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं देखने को मिलेगा। Rowlatt Act, Jallianwala Bagh हत्याकांड जैसी आप देखेंगे दमनात्मक घटनाएं के कारण मूल गांधीवादी दर्शन में थोड़ा परिवर्तन भी आया और आंदोलन का गांधीवादी स्वरूप ज्यों का त्यों बना रहा, जिसमें कालांतर में भारतीय राष्ट्रवादी आंदोलन को सशक्त जन आंदोलन में परिवर्तित करने परिवर्तित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और उनके अनुसार ब्रिटिश सरकार द्वारा औपनिवेशिक सत्ता को अंतिम सत्य मानकर हिंसात्मक गतिविधियों द्वारा भारतीयों पर ब्रिटिश शासन का आरोपण एक अविवेकी और अत्याचारी कार्य है। इसके बाद गांधी जी ब्रिटिश साम्राज्य के विरोध के लिए सत्याग्रह को एक प्रमुख हथियार के रूप में प्रयोग किया है। और इन आंदोलनों में आप देखें साधन और साध्य में साध्य में एक रूपता देखी गई है। अहिंसात्मक सत्याग्रह में साधनों में मुख्यतः ब्रिटिश कानूनों का शांतिपूर्ण उल्लंघन करना, सामूहिक गिरफ्तारियां देना, शांतिपूर्ण मार्च निकालना, हड़तालों का आयोजन करना, समझौतों और वार्ताओं द्वारा सकारात्मक समाधान का प्रयास करना, ये सभी आप देखेंगे क्या रहे, साधन रहे। और आंदोलन के दौरान संगठनात्मक कार्यों, आंदोलन के समय संगठनात्मक कार्यों को कार्यों पर विशेष बल देना आदि गुण प्रमुख थे इसके। और इन साधनों की आंशिक झलक प्रारंभिक गांधीवादी आंदोलन में भी आपको देखने को मिलेगा। बाद के लगभग सभी आंदोलन यथा असहयोग हो, सविनय अवज्ञा हो, व्यक्तिगत सत्याग्रह हो आदि में इन साधनों का कुशल प्रयोग भी परिलक्षित होता है, आपको देखने को भी मिलेगा आगे चल के आप देखेंगे तो। और निश्चित रूप से गांधीवादी दर्शन आंदोलन के साधनों और गांधीवादी आंदोलन के स्वरूप की पृष्ठभूमि इन प्रारंभिक गांधीवादी आंदोलन के दौरान ही बनी थी। या फिर यह कहना ज़्यादा समीचीन होगा, उचित होगा कि दक्षिण अफ्रीका में प्राप्त किए गए व्यापक कार्यात्मक अनुभव ने गांधी जी को तत्कालिक भारतीय परिस्थितियों में अपने प्रयोगों को विशिष्ट और व्यवस्थित रूप से करने के लिए प्रेरित किया था। और इन इन कार्यों की प्रेरणा उन्हें अपने राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले से मिली थी। और आप लोगों को मालूम होगा कि कई बार ये आपका वनडे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछ लेता है, फेवरेट क्वेश्चंस है कि गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। गांधी जी के जीवन दर्शन पर जिन अन्य महापुरुषों का प्रभाव पड़ा उनमें आप देखेंगे उनमें अमेरिकी Henry David Thoreau, John Ruskin, रूसी लियो टॉल्स्टॉय का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। और महात्मा गांधी का जीवन दर्शन जियो और जीने दो में विश्वास करता था। और आप देखेंगे कि उनके अनुसार छोटे बड़े सभी राष्ट्र समान राष्ट्र समान है और इसलिए एक दूसरे द्वारा शोषण अथवा एक दूसरे पर आक्रमण नहीं होना चाहिए। सारी मानव जाति आध्यात्मिक एकता में बंधी होती है और इस एकता को भंग करना पाप है। और विश्व बंधुत्व की भावना के विकास के लिए यह आवश्यक है कि सभी अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों का निपटारा शांतिपूर्ण तरीके से किया जाए।
और ऐसा करने से विश्व शांति स्थापित हो सकती है और मानव रक्षा, प्रकृति और कल्याण के लिए अति आवश्यक भी है। और गांधी जी द्वारा बताया गया जीवन दर्शन वास्तव में मानव समाज, राज्य और संसार के लिए एक मार्गदर्शन है। इसमें अन्य सभी प्रसिद्ध विचारधाराओं जैसे प्रजातंत्र, समाजवाद, साम्यवाद, आदर्शवाद, राष्ट्रवाद, अंतर्राष्ट्रवाद आदि अच्छाइयों का अनोखा समन्वय देखने को मिलेगा। और आप देखिए गांधी के दर्शन पर, गांधी जी के बताए पथ प्रदर्शक आप लोग कहिए, उन पर चलने की बात आज भी होती है। हमारे देश के लोग माने या ना माने, दुनिया में कई देश आप देखिए उनकी बात करते हैं, उनके रास्तों पर चलने की बात करते हैं। और आज आप देख लीजिएगा उनके, उन्होंने जो रास्ते दिखाए उन पर चलने की बहुत ही ज़रूरी आवश्यकता है, क्योंकि जो परिस्थिति बनी हुई है। अगर हम लोग गांधीवादी आंदोलनों की रणनीति की बात करें तो संघर्ष, विराम, संघर्ष, यानी कि एक तरह से आप कहिए कि आप लोग पढ़ते हैं। और मेरा ऐसा मानना है देखिए कि आप लोगों की समझ में आना चाहिए, उसके उदा, लिए उदाहरण आप लोग कहीं से वही उठाइए, कैसा भी उठाइए और कहीं भी फिट कर दीजिए। संघर्ष का मतलब होता है कि आपने देखा है कि आप पढ़ते हैं, फिर थक जाते हैं कुछ टाइम के लिए, फिर आप देखते हैं आराम कर लेते हैं, फिर आप संघर्ष करने लगते हैं, पढ़ने लगते हैं। तो इसी तरह का संघर्ष। गांधीवादी आंदोलन दीर्घकालिक दीर्घकालीन संघर्ष की रणनीति से प्रेरित थे और इसके लिए रणनीति संघर्ष विराम संघर्ष के रूप में विकसित की गई। अगर आप देखिए कि एक समान आप लोग लगे रहेंगे, संघर्ष करते रहेंगे, तो एक ऐसा समय आएगा जब आप लोग हमेशा के लिए थक जाएंगे। लेकिन आप अगर बीच में आराम करते रहेंगे तो आराम से आप अपना काम नियंत्रण रख सकते हैं। और इस अवधारणा में पहले दौर में संविधानोत्तर माध्यम से सशक्त जन आंदोलन चलाए जाते, इसके फलस्वरूप सरकार से कुछ रियायतें प्राप्त की जाती। इसके बाद तत्कालीन कानून ढांचे के अंतर्गत उपलब्ध अधिकारों का प्रयोग करते हुए गहन सामाजिक, आर्थिक, रचनात्मक कार्य कार्य किया जाता था और प्राप्त रियायतों को अपर्याप्त सिद्ध किया जाता था कि हमें इतने अधिकार मिले हुए हैं, इतने में काम चलने वाला नहीं है, ये हमारे लिए पर्याप्त नहीं है, और कुछ हमें दीजिए। इस तरह से कम थोड़ा थोड़ा करके पूरी आज़ादी लेना चाहते थे। और इस प्रकार इस विराम के दौर का उपयोग पहले की तुलना में अधिक प्रभावशाली आंदोलन छोड़ छेड़ने के लिए ताकत सजोने में किया जाता था। और यह रणनीति असहयोग आंदोलन से आरंभ हुई और इसका चरम भारत छोड़ो आंदोलन में दिखाई देने को मिलेगा आपको, यानी कि आज़ादी तक। और गा, यह गांधीवादी रणनीति कुछ परिकल्पना पर आधारित थी। इस परिकल्पना के मुख्य तथ्य हैं, इनको भी पॉइंट टू पॉइंट आप लोगों को जरूर याद रखना हो। और ये आप देखिए मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से।
जन आंदोलन का चरित्र एक चरित्र ही ऐसा होता है कि देर सबेर उसमें ठहराव आ जाता है और आंदोलन की केंद्र बिंदु जनता, जनता की संघर्ष की क्षमता सीमित होती है। और विराम काल का उपयोग वैचारिक सक्रियता द्वारा जनमानस की संघर्ष क्षमता बढ़ाने और औपनिवेशिक दमन की मुकाबला करने की शक्ति बढ़ाने के प्रयास के रूप में था। और इसके लिए रचनात्मक कार्यों का सहारा लिया जाता। ये रचनात्मक कार्य हो सकते हैं खादी, ग्रामोद्योग, हिंदू मुस्लिम एकता, राष्ट्रीय शिक्षा, अस्पृश्यता के खिलाफ संघर्ष, वस्त्र तथा शराब का बहिष्कार किया जाना। इन रचनात्मक कार्यों के माध्यम से लाखों लोगों को राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति चेतना जागृत कर उन्हें आंदोलन की मुख्य धारा से जोड़ा जा सकता है। और इस आंदोलन की नई क्षमता और नए उत्साह के साथ, जो उत्साह के साथ जनता को आंदोलन के लिए पुनः तैयार कर एक नया शक्तिशाली आंदोलन चलाया जा सकता। ये जो विराम की बात हो रही है ना, उसी की बात हो रही है। अब आप देखिए कि आप पढ़ते हैं और उसके बाद आप बीच में जो टाइम निकलता है एक तरह से किसके लिए, आराम करने के लिए, उसका उपयोग आप आराम के लिए ही करिए। अब ऐसा नहीं कि आप देखिए कि वहाँ से उठकर आप किसी और दिशा में बढ़ गए। इस पूरी रणनीति को गांधी जी के इन शब्दों से समझा जा सकता है। योग्य सेनापति लड़ाई के मैदान और लड़ाई के समय का चुनाव अपनी पसंद से करता है। इन मामलों में पहल वह हमेशा खुद करता है। एक और उदाहरण आप लोगों को देख देते हैं। आप लोगों ने मध्यकालीन भारत का या प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ा है तो आप देखते होंगे कि जो हमारे देश के जो सेनापति थे, जो राजा महाराजा थे, वो परिस्थिति नहीं देखते थे कि इस परिस्थिति में युद्ध लड़ा जा सकता है या नहीं, हम उसके लिए तैयार हैं या नहीं। इसीलिए आप देखिए कि उनका हार का कारण बनता था। और आप देखते होंगे कि जो बाहरी जो भी सेनापति थे, जो भी आक्रमणकारी थे, वो अगर एक बार हार भी जाते थे तो आप देखेंगे वो बड़ी अच्छी तरीके से अपनी स्वीकार कर लेते थे और अपनी जान बचाकर भाग जाते थे। और दोबारा आप देखिए ताकत से, दुगनी ताकत से हमला करते थे, सीख लेते थे उस, उस हार से। लेकिन हमारे देश के जो भी राजा महाराजा हुआ करते थे, वो ऐसा माना जाता था कि उन्हें क्या है, वो मर जाना पसंद करेंगे लेकिन पीछे नहीं हटेंगे। सत्याग्रह की लड़ाई में लड़ा, लड़ाई के तरीके और रण कौशल का चुनाव यानी आगे बढ़ना या पीछे हटना है, और सभी अयोग्य अयोग्य करनी या फिर रचनात्मक कार्य स्थिति की अपेक्षाओं को देखकर किया जाता। और सवाल यह नहीं था कि बातचीत की जाए या नहीं, सवाल यह था कि मनोवैज्ञानिक दृष्टि से बातचीत करने का यह उचित अवसर है या नहीं, बातचीत किस तरह हो, उसका विषय क्या हो, उसका नतीजा क्या निकलेगा, समझौता हो हो तो उसकी शर्तों शर्तें क्या होगी, ये सभी भी ध्यान में रखे जाते थे। अब बात करते हैं सबसे पहले जो प्रारंभिक आपका आंदोलन होता है, जिसमें आप देखेंगे चंपारण।
Champaran Satyagraha ये 1817 की बात है। कब? 1917, माफी चाहता हूं, 1917। 1817 में तो आप देखें गांधी जी ही नहीं आए थे, जन्म ही नहीं हुआ था। चंपारण का मामला काफी पुराना था। ये 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में गोरे बागान मालिकों ने किसानों से एक अनुबंध किया था, एक समझौता किया था। और आप लोगों को एक और बात बता देता हूं, जो अभी आप देखते थे कि तीन कृषि कानूनों में एक ये भी कृषि कानून था, समझौता करने की बात, तो जिसके अंतर्गत किसानों को अपनी भूमि के तीन बीसवें हिस्से में नील की खेती करना अनिवार्य था। उस समय नील का एक तरह से आप देखिए निर्यात होता था। जो अंग्रेज थे, जो यूरोपीय देश थे, आप देखिए पश्चिमी देश थे, वो वहाँ ज़्यादा मांग हुआ करती थी। और यह व्यवस्था तीन कठिया पद्धति के नाम से आप लोग जानते थे। कितने? तीन कठिया पद्धति के नाम से। और 19वीं सदी के अंत में जर्मनी में रासायनिक रंगों या डाई का विकास हो गया था और जिससे नील को बाजार से बाहर कर दिया। इसके कारण बिहार में चंपारण के बगान मालिक नील की खेती बंद करने को विवश हो गए थे। इसे आप लोग ऐसे समझिए कि आप देखिए कि आपसे कोई कांटेक्ट कर लेता है कि आप इस फसल की खेती करिए, हम आपसे खरीदते जाएं, और जब आप वो फसल की खेती करने लगे और फिर आप देखिए कि आपकी फसल वो ना खरीदें किसी भी कारण से, तब आपका तो नुकसान होगा ना। तो यही हो रहा था। और आप देखेंगे एक और बात बता देता हूँ, अभी ये कृषि कानून का इसीलिए विरोध भी किया जा रहा था कि मान लीजिए कि आलू की खेती का किसी के किसान और किसी के बीच कांटेक्ट होता है, लेकिन आलू अगर आप देखिए किसी व्यापारी को उससे कम दाम में मिल रहे हैं, तो वो किसान उससे किसान वो वो व्यापारी उस किसान से क्यों खरीदेगा आलू, स्वाभाविक सी बात है। तो यही सब प्रॉब्लम देखी जा रही थी। तो आप देखिए फिर खेती बंद करने के लिए विवश हो जाते हैं और किसान भी मजबूरन नील की खेती से छुटकारा बचाना पाते थे। और किंतु परिस्थितियों को देखकर गोरे बागान मालिक गोरे बागान मालिक किसानों की व्यवस्था का फायदा उठाना चाहते थे। उन्होंने दूसरी फसलों की खेती करने के लिए किसानों को अनुबंध से मुक्त करने के एवज में लगान या अन्य करों की दरों में अत्यधिक वृद्धि कर दी। और इसके अतिरिक्त उन्होंने अपने द्वारा तय की गई दरों पर किसानों को अपने उत्पाद बेचने के लिए बाध्य किया और किसानों ने इसका विरोध किया तो उनके विरुद्ध शक्ति का उपयोग किया गया। और इस समय तक गांधी जी कांग्रेस में एक सक्रिय नेता के रूप में पहचान बन गई थी और किसानों ने गांधी जी को चंपारण बुलाने का फैसला किया। और 1917 में चंपारण एक स्थानीय कांग्रेसी नेता राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी से लखनऊ में भेंट की और उसे उन्हें चंपारण आने का आग्रह किया। ये क्वेश्चंस कई बार आपके वनडे एग्जाम में पूछ लेता है कि किसके कहने पर गांधी जी चंपारण गए हुए थे, तो राजकुमार शुक्ल के निमंत्रण पर एक तरह से न्योता मिला था।
और गांधी जी राजेंद्र प्रसाद, ब्रज किशोर, मजहब, मजहर उल हक, महादेव देसाई, नरहरि पारिख और जेबी कृपलानी के सहयोग से मामलों की जांच करने चंपारण पहुंचे। और गांधी जी के चंपारण पहुंचते ही अधिकारियों ने उन, उन्हें तुरंत चंपारण से चले जाने का आदेश दिया। और आप देखें गांधी जी ने इस आदेश को मानने से इनकार कर दिया और किसी प्रकार के दंड को भुगतने का फैसला किया। और सरकार के इस अनुचित आदेश के विरुद्ध गांधी जी ने अहिंसक प्रतिरोध या सत्याग्रह आंदोलन शुरू कर देते हैं। और गांधी जी की दृढ़ता के सम्मुख सरकार विवश हो जाती है और उसने स्थानीय प्रशासन को अपना आदेश वापस लेने और गांधी जी को चंपारण के गांव में जाने के लिए एक आयोग का गठन किया था। गांधी जी को इसका सदस्य बनाया गया था इस आयोग का। और गांधी जी आयोग को यह समझाने में सफल रहते हैं कि तीन कठिया पद्धति समाप्त होनी चाहिए। और उन्होंने आयोग को यह भी समझाया कि किसानों से पैसा अवैध रूप से वसूला गया है, उसके लिए किसानों को हर्जाना दिया जाए। और बाद में एक और समझौता के पश्चात गोरे बागान मालिक अवैध वसूली का 25% हिस्सा किसानों को लौटाने पर राजी हो जाते हैं। और इसके एक दशक के भीतर ही बागान मालिकों ने चंपारण छोड़ दिया था। और इस प्रकार गांधी जी ने भारत में सत्याग्रह आंदोलन का प्रथम सफलतापूर्वक आंदोलन जीत लिया। और एन जी रंगा ने महात्मा गांधी की, महात्मा गांधी के Champaran Satyagraha का विरोध किया, जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर ने Champaran Satyagraha के दौरान इन्हें महात्मा गांधी की यानी कि महात्मा की उपाधि दी थी। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है, कभी रविंद्रनाथ टैगोर ने या किसने महात्मा को, गांधी को महात्मा की उपाधि दी थी, तो महात्मा गांधी को उपाधि, महात्मा की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी, ठीक है। और एक तरह से आप देखिए कि जिस, जिस समय इस आंदोलन को सफलता मिलती है तो महात्मा गांधी देश भर में चर्चा में आ जाते हैं, क्योंकि पहला ये भारत में सफल आंदोलन था गांधी जी का। इसके बाद आप देखेंगे 1918 में अहमदाबाद में मिल हड़ताल होती है। ये इसका कारण भी आप लोगों को याद रखना होगा कि किस उद्देश्य से हुआ था। तो चंपारण के पश्चात गांधी जी ने अहमदाबाद मिल मजदूरों की हड़ताल के मुद्दे पर हस्तक्षेप किया और यह मिल मालिकों और मजदूरों में प्लेग बोनस को लेकर विवाद छिड़ा था। गांधी जी ने मजदूरों को सलाह दी कि वे शांतिपूर्ण अहिंसक ढंग से अपनी हड़ताल जारी रखें और गांधी जी ने मजदूरों के समर्थन में भूख हड़ताल प्रारंभ करने का फैसला किया। और गांधी जी के द्वारा किसी आंदोलन में शुरू किया गया था पहला भूख हड़ताल था ये। ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये पूछ लेता है कि पहला भूख हड़ताल किस आंदोलन में किया था महात्मा गांधी ने, तो याद रखिए अहमदाबाद हड़ताल में। और इसमें अम्बा लाल साराभाई की बहन अनुसुईया बहन ने इस संघर्ष में गांधी जी को सक्रिय सहयोग दिया था। क्या सक्रिय सहयोग दिया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और इस अवसर पर उन्होंने एक दैनिक समाचार पत्र का प्रकाशन भी प्रारंभ किया था। गांधी जी के अनशन पर बैठने के फैसले से मजदूरों के उत्साह में हुई वृद्धि और उनका संघर्ष तेज हो गया और मजबूर होकर मिल मालिक मालिक समझौता करने को तैयार हो गए थे। सारे मामले को एक ट्रिब्यूनल को सौंप दिया गया था और जिस मुद्दे को लेकर हड़ताल प्रारंभ हुई थी, ट्रिब्यूनल के फैसले से वह समाप्त हो गया। ट्रिब्यूनल ने ट्रिब्यूनल ने मजदूरों के पक्ष में निर्णय देते हुए मालिकों को 35 परसेंट बोनस मजदूरों को भुगतान करने का फैसला सुनाया था। और गांधी जी के सत्याग्रह आंदोलन की यह दूसरी सफलता थी, दूसरी बड़ी सफलता थी। फिर आप देखिए खेल आपका Kheda Satyagraha होता है 1918 में, Kheda Satyagraha, और ये 1918 की बात ही है। तो भीषण दुर्भिक्ष के कारण गुजरात के खेड़ा जिले में पूरी फसल बर्बाद हो जाती है और फिर भी सरकार ने किसानों को मालगुजारी वसूल करने की प्रक्रिया जारी रखती है। एक तरह से आप देखिए कि किसी की फसल बर्बाद हो जाए और सरकार उससे कहे कि हम टैक्स वसूलेंगे, पैसा वसूलेंगे, तो ये तो आप देखिए कि अनुचित है ना। राजस्व संहिता के अनुसार यदि फसल का उत्पादन कुल उत्पादन की एक तिहाई, एक चौथाई से भी कम हो तो किसानों का राजस्व कर की अदायगी से मुक्त कर देना चाहिए। लेकिन आप देखेंगे सरकार ने लगान माफ करने से इनकार कर दिया और फलस्वरूप गांधी जी ने किसानों को राजस्व अदा न करने और सरकार के दमनकारी कानून के खिलाफ संघर्ष करने की प्रेरणा दी। और खेड़ा जिले की युवा अधिवक्ता वल्लभ भाई पटेल, इंदुलाल याग्निक और कई अन्य युवाओं ने गांधी जी के साथ खेड़ा के गांवों का दौरा भी किया और इन्होंने किसानों को लगान ना अदा करने की शपथ भी ले दिलाई। और गांधी जी ने घोषणा की कि यदि सरकार गरीबों किसानों का लगान माफ कर दे तो लगान देने में सक्षम किसान स्वेच्छा से अपना लगान अदा कर देंगे। यानी कि उनके आप देखिए मर्जी पर छोड़ देना चाहिए किसानों को, जो अगर सक्षम है लगान देने में तो वो दें और जो नहीं है तो ना दें। परंतु सरकार ने लगान वसूलने के लिए दमन का सहारा लिया। कई स्थानों पर किसानों की संपत्ति कुर्क कर ली गई, उनकी मवेशियों को जब्त कर लिया गया और इस आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका किसान महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गुजरात सभा ने। और उस वर्ष गांधी जी इसके अध्यक्ष थे। और इस बीच सरकार ने सरकार ने अधिकारियों को गुप्त निर्देश दिया, लगान उन्हीं से वसूला जाए जो लगान दे सके। और इस आदेश से गांधी जी का उद्देश्य पूरा हो जाता है, आंदोलन समाप्त हो जाता है। और इस तरह से ये तीन आंदोलन में सफल रहते हैं गांधी जी। समझ में आया? और आप सोचिए कि गांधी जी ये जनमानस के मुद्दे उठा रहे हैं, तब जब आपकी आप देखेंगे कि उनके साथ लोग जुड़ रहे हैं, समझ रहे हैं। और प्रथम जन आंदोलन देख लीजिए, इन तीनों की डेट डेट भी आपको याद रखना है, उद्देश्य भी याद रखना है, जो कारण है मैं, ठीक है। और गांधी जी तो जुड़े ही हुए हैं।
असहयोग आंदोलन होता है आपका, ये 1920 से 1922 के बीच है। सबसे पहले तो आपके मन में असहयोग का अर्थ समझ लेना चाहिए। और आपको बता दूं कि अगर आप लोगों ने NCERT पढ़ी है तो मुझे लगता है कि आप तो समझदार होंगे, और इसीलिए बार-बार कह रहा हूं कम से कम एक दो बार पढ़ जरूर लीजिए। असहयोग का अर्थ है यदि कोई सरकार जनता की इच्छा के अनुरूप कार्य नहीं करे तो जनता की समस्याओं के समाधान का प्रयास नहीं करती है, तो ऐसी सरकार के साथ सभी प्रकार के सहयोगात्मक संबंधों और कार्यों को समाप्त कर देना चाहिए। यानी कि सरकार से कोई सहयोग ना सरकार का करना चाहिए। कहने का मतलब यही है, जब वो हमारे पक्ष में फैसला ही नहीं ले रही है, हमारे बारे में सोच ही नहीं रही है, तो उस सरकार का सहयोग करके क्या मतलब है। और इसमें सत्याग्रह का साधन के रूप में प्रयोग करके शोषणकारी सरकार से नैतिक दबाव द्वारा अपनी मांगे मनवाने का प्रयास किया जा, किया जाता है। नैतिकता की बात होती है, आज के समय में आप देखिए नैतिकता सब धराशायी हो गई है। आज आप उन्हें नेताओं के देख लीजिए। असहयोग का राजनीतिक संघर्ष के एक साधन के रूप में प्रयोग सर्वप्रथम भारत में महात्मा गांधी ने किया था। और प्रथम विश्व युद्ध के बाद जनता पर किए गए अत्याचारों और युद्धकालीन वायदों जैसे स्वशासन प्रदान करना, या फिर आप देखिए प्रत्येक सरकारी विभाग में अधिक भारतीयों की नियुक्ति और ब्रिटिश सरकार की एक अंग के रूप में उत्तरदायी सरकार की स्थापना करना आदि कारकों ने गांधी जी को सरकार के विरुद्ध असहयोग आंदोलन हेतु प्रेरित किया। तो सबसे पहले असहयोग आंदोलन की पृष्ठभूमि देख लीजिए आप लोग। एक तो आप जानते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध आपका 1914 से 1900, ये आपका देखेंगे आप लोग कि 28 जुलाई 1914 से 11 नवंबर 1918 तक चला था। ठीक है, पहला विश्व युद्ध। इस डेट को आप लोग याद रख सकते हैं, कई बार पूछ लेता है ये आपका। प्रथम विश्व युद्ध में भारत ने ब्रिटेन की सहायता की और खासकर आप देखिए उदारवादी नेताओं ने, और खासकर आप देखिए कि कांग्रेस ने, और आप देखें गांधी जी ने लोगों से सेना में भर्ती होने की अपील की थी। और युद्ध के दौरान अमेरिका और मित्र राष्ट्रों ने घोषणा की कि यही युद्ध प्रजातंत्र की रक्षा के लिए लड़ा जा रहा है। और यह भी कहा गया कि युद्ध के बाद उपनिवेशों को आत्मनिर्णय का अधिकार दिया जाएगा, यानी कि हम लोग उपनिवेश थे अंग्रेजों के, तो हमें भी अधिकार दिया जाएगा आत्मनिर्णय निर्णय लेने का। इसके अलावा आप देखेंगे अगस्त 1917 में कि मॉन्टेग्यू घोषणा में भी भारत को क्रमिक रूप से स्वशासन देने की घोषणा की गई, वादा किया गया। और इन सभी घोषणाओं से भारतीयों के मन में उम्मीद की किरण पैदा हुई। और युद्ध में विजय के बाद आप देखेंगे एक, एक भी घोषणा को जब पूरा नहीं किया गया तो असंतोष फैलना स्वाभाविक सी बात है, गुस्सा आना स्वाभाविक सी बात है।
और युद्ध के दौरान तथा युद्ध उपरांत की आर्थिक कठिनाइयों ने भी असंतोष में वृद्धि की और आंदोलन के निर्माण की पृष्ठभूमि तैयार की। इसमें आप देखेंगे रूसी क्रांति देख लीजिए, 1917 की बात है। नवंबर 1917 में रूस में साम्यवादी क्रांति हुई और रूसी साम्राज्यवाद का अंत हुआ और रूस ने अपनी उपनिवेशों को आत्मनिर्णय का अधिकार दे दिया। भूमिहीनों को भूमि का वितरण किया गया, सामंती शोषण का अंत किया गया। और रूसी क्रांति की जिस चीज से सारे संसार को प्रेरित किया वह थी आम लोगों की शक्ति, उनका साहस। और इस क्रांति ने भारत के निम्न मध्य और बुद्धिजीवी वर्ग को समान रूप से प्रभावित किया, उन्हें आंदोलन की प्रेरणा दी। यानी कि हमारा पड़ोसी आप देखिए कोई काम कर लेता है तो हमारे मन में भी तो प्रेरणा मिल जाती है, हमें भी तो मोटिवेशन मिल जाता है कि वो कर सकता है तो हम क्यों नहीं कर सकते। तो यही सब आप देखिए भारत के लोगों में भी कि वहाँ की जनता अगर ये कर सकती है तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते। फिर आप देखेंगे 1919 का अधिनियम, इसे आप लोग मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जानते हैं। युद्धकालीन सहयोग और मॉन्टेग्यू घोषणा से भारतीय सकारात्मक सुधारों की आस लगाए बैठे थे और इसके विपरीत 1919 के अधिनियम के तहत होने वाले सुधार निराशाजनक थे। प्रांतों में द्वैध शासन, आंशिक उत्तरदायित्व, विषयों का केंद्रीय और प्रांतीय भागों में बंटवारा, भारत में पहली बार लोक सेवा आयोग की स्थापना का प्रावधान रखा गया और भारतीय विधानमंडल को बजट पास करने के संबंध में पहली बार अधिकार दे दिए गए और सभी प्रावधान अपर्याप्त, असंतोषजनक और निराशा निराशाप्रद थे। इन जो भी अधिकार दिए गए इनके बारे में जरूर याद रखिएगा कि इससे मिले, इस अधिनियम से, ठीक है। इस अधिनियम में आंदोलन की भूमिका तैयार की और कांग्रेस के उदारवादियों ने मॉन्टेग्यू घोषणा को भारत का मैग्ना कार्टा कहा। मॉन्टेग्यू घोषणा को भारत का मैग्ना कार्टा कहा इसे। इसके बारे में और ये याद रखिएगा, आपके भारत के राज्य सचिव इस समय थे एडविन सैमुअल मॉन्टेग्यू और भारत के वायसराय थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो उन्हीं के नाम पर आप देखिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार नियम रख दिया गया है। और भारत सरकार अधिनियम का आधार 1919 के आधार पर बनाया गया था। तो ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप देखिए उन्हीं के उस समय हो रहा है तो उन्हीं के नाम पर कई बार रख दिया जाता है। चलिए अब हम लोग Rowlatt Act के बारे में जानते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पहले विश्व युद्ध में कांग्रेस और गांधी जी ने अंग्रेजों की मदद की और भारतवासियों से भी अपील की कि अंग्रेजों की मदद करें, इसी आशा से, इसी उम्मीद से कि वो चुना युद्ध जीतने के बाद राजनीतिक सुधार करेंगे। क्या करेंगे? राजनीतिक सुधार करेंगे। लेकिन आप सभी जानते हैं कि जैसे ही युद्ध समाप्त होता है तो ब्रिटिश सरकार ने एक कानून लाई जिसे आप लोग Rowlatt Act के नाम से जानते हैं। इसे आप लोग अराजकतावादी और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम 1919 के नाम से जानते हैं। और इस कानून में क्या था? इस कानून में आप देखिए कि बिना वारंट की तलाशी हो सकती थी, अमान्य साक्ष्य को मान्य बनाया जा सकता था, बंदी प्रत्यक्षीकरण को रद्द किया जा सकता था और किसी पर अगर संदेह है तो उसे भी गिरफ्तार किया जा सकता था और निर्धारित न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध कहीं भी कोई भी अपील नहीं हो सकती थी। तो इसे एक तरह से काला कानून कर दीजिए कि आपको कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता है। आप देखिए कि आपके ऊपर संदेह है तब भी गिरफ्तार करके आप कहीं अपील ही नहीं कर सकते, न्याय के लिए किसी से उम्मीद ही नहीं रख सकते हैं। तो ये विधान परिषद में पेश किया गया और आप देखेंगे कि गांधी जी ने इस प्रस्तावित Rowlatt Act के विरोध में रॉलेट सत्याग्रह आरंभ करते हैं और जिससे जनता का अपार समर्थन मिलता है। और आंदोलन को दबाने के लिए अंग्रेजों ने दमन का सहारा लिया, जो असंतोष को और भी भड़क उठा, जो असंतोष व्याप्त था। और आप देखेंगे 1917 में जस्टिस रॉलेट की अध्यक्षता में एक समिति नियुक्त की गई और जिसने भारत में बढ़ रहे आतंकवादी गतिविधियों पर नियंत्रण बनाए रखने के लिए 1918 में एक रिपोर्ट प्रस्तुत की। ये आतंकवादी गतिविधियां किसे कह रहे थे? जो हमारे आप देखिए क्रांतिकारी थे, वो जिस तरह से अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, जिनमें भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु हो या इस तरह में तमाम नेता थे, तमाम आंदोलनकारी थे, तमाम आप देखिए कि एक तरह से हमारे जो पूर्वज कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, वो लोग थे। तो उन्हें वो लोग आतंकवादी कहते थे, उन्हें वो जो काम करते थे उसे आतंकवादी गतिविधियां कर, कह दिया जाता था। और आप देखें कि जिसके आधार पर भारत को की केंद्रीय विधान परिषद में एक विधेयक पेश किया गया जिसे Rowlatt Act के नाम से जाना गया। और गांधी जी ने Rowlatt Act के विरोध में 6 अप्रैल 1919 को एक देशव्यापी हड़ताल का आह्वान किया और उन्होंने सत्याग्रह सभा की स्थापना की। और इसमें ज़्यादातर होम रूल लीग के युवा सदस्य थे जो अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ संघर्ष करने के लिए बेताब थे। उन्हें ही आप देखिए इस कानून से सबसे ज़्यादा नुकसान भी था। और इसी बीच आप देखते हैं कि जलियांवाला बाग हत्याकांड हो जाता है। ये कब होता है? 13 अप्रैल 1919 की घटना है। आप सभी जानते हैं कि रॉलेट कानून के विरोध में जो आंदोलन चल रहा था, इस दौरान कांग्रेस के दो नेताओं की गिरफ्तारी होती है। एक तो आप देखें कि सैफुद्दीन किचलू थे और एक डॉक्टर सतपाल थे। इनका गिरफ्तारी का विरोध जताने के लिए अमृतसर में 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन एक विशाल जनसभा आयोजित की जाती है और पंजाब सरकार ने सभाओं पर प्रतिबंध लगा लगाया था और पर सभा में शामिल होने वाले दूर दराज से आए लोग थे। इनमें बहुसंख्यक देहाती थे जो बैसाखी के मेले में भाग लेने आए हुए थे और को इस प्रतिबंध की जानकारी भी नहीं थी लोगों को। हंसराज नामक व्यक्ति ने जलियांवाला बाग में विशाल सभा का आयोजन किया था। हंसराज, इस नाम को भी आप लोग याद रखिएगा। और यही व्यक्ति बाद में सरकारी गवाह बन गया था। इस कांड के बारे में थॉमसन और ग्रेट ने लिखा कि अमृतसर दुर्घटना भारत ब्रिटेन संबंधों में युगांतारी युगांतकारी घटना थी, जैसा कि अठारह सौ सत्तावन की का विद्रोह। और अमृतसर शहर उन दिनों राष्ट्रवादी गतिविधियों का केंद्र बन भी चुका था, इसलिए वहां की शांति व्यवस्था की जिम्मेदारी एक कुख्यात पुलिस अधिकारी जनरल डायर को सौंप दी गई थी। और जनरल डायर ने शांतिपूर्ण चल रही सभा को चारों तरफ से घेर लिया था और बिना चेतावनी दिए भीड़ पर गोलियां चलाने का आदेश दे दिया। उसमें जनता जो शामिल थी उन्हें संभलने का मौका ही नहीं दिया गया और उसके सिपाही तब तक गोलियां चलाते रहे जब तक उनकी गोलियां खत्म नहीं हो जाती। और इस घटना में हजारों लोग मारे गए, लगभग तीन हजार लोग घायल हुए। ये आप देखिए हकीकत बात है, हजार लोगों से ज़्यादा मारे गए। लेकिन सरकारी जो समिति बनती है उनकी तरफ से उसमें कुछ और बताया जाता है। इस बर्बर नरसंहार के विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइट की उपाधि वापस कर दी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सर शंकर शंकरन नायर ने वायसराय की कार्यकारिणी से त्यागपत्र देकर इस जघन्य घटना के प्रति विरोध अपना जताया। सरकार ने व्यवस्था में जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच हेतु अक्टूबर 1919 में लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में एक आठ सदस्यीय आयोग का गठन किया जाता है और इस आयोग में पांच सदस्य अंग्रेज थे और तीन भारतीय थे। भारतीय सदस्यों में सर चिमनलाल सीतलवाड़, ये नाम भी आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए, सर चिमनलाल सीतलवाड़, साहबजादा सुल्तान अहमद और जगत नारायण शामिल थे। सरकार ने जनरल डायर की सेवाओं के लिए उसे मान की तलवार की उपाधि प्रदान की। यानी कि आप देखिए इसने भारतीयों को मारा, उसी को आप इनाम दे रहे हैं तो और गुस्सा आएगा लोगों में, भारतीयों में। इंग्लैंड के एक अखबार में मॉर्निंग पोस्ट में डायर के लिए तीस हजार पाउंड धनराशि इकट्ठा किया और पंजाब के lieutenant governor Michael O Dwyer की ऊधम सिंह ने मार्च 1940 में लंदन में हत्या कर दी थी। और जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस के तहकीकात कमेटी 1919 का गठन किया। इसके अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे और इसके अन्य सदस्यों में महात्मा गांधी थे, मोतीलाल नेहरू थे, अब्बास तैयबजी थे, सी आर सी आर दास थे, पुपुल जयकर थे। क्योंकि आप देखिए हम लोगों को अंग्रेजों पर भरोसा ही नहीं था कि वो सही जांच देंगे।
एक आप देखते हैं कि खिलाफत का मामला भी इसी समय उठता है और पिछली क्लास में आप देखिए, पिछली क्लासों में देखा भी आपने, तुर्की का खलीफा सिद्धांत रूप सिद्धांत रूप में सारी दुनिया के मुसलमानों का प्रधान हुआ करता था। यानी कि कहने का मतलब है कि जो तुर्की का खलीफा था, एक तरह से सुल्तान था, उसे धर्म गुरु की उपाधि दी गई थी और पूरे दुनिया के मुसलमान उसे अपना प्रधान मानते थे। और प्रथम विश्व युद्ध में तुर्की मित्र राष्ट्रों के खिलाफ जर्मनी का सहयोगी था और भारतीय मुसलमानों को युद्ध में सहयोग देने के लिए प्रेरित करने हेतु ब्रिटेन ने तुर्की के खलीफा के सम्मान की रक्षा करने की बात कही थी। लेकिन युद्ध जब समाप्त होता है और उसके बाद 1920 की सेब्री की संधि होती है, इसके द्वारा ईरान, मेसोपोटामिया, सीरिया और फिलिस्तीन पर तुर्की सल्तनत के अधिकार को खत्म कर दिया जाता है। और तुर्की के खलीफा के प्रभाव को खत्म होते देख भारतीय मुसलमान उत्तेजित हो जाते हैं, यानी कि उनमें भी गुस्सा आता है और दुनिया भर के मुसलमानों को ठेस पहुंचता है। और उन्होंने खलीफा और उसके साम्राज्य की रक्षा के लिए खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की और उन्होंने गांधी से सहयोग मांगा। तो गांधी ने उनका, उनको सहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन आरंभ करने का सुझाव दिया और खिलाफत कमेटी ने जून 1920 में सर्वसम्मति से गांधी के प्रस्ताव को स्वीकार भी कर लिया। और आप देखिए गांधी जी भी इसे एक तरह से अवसर के रूप में देख रहे थे कि अभी जो आप देखिए मुस्लिम और हिंदुओं के बीच खाई पड़ी हुई है, इसे भरा जा सकता है। तो गांधी जी ने भी एक तरह से अवसर का फायदा उठाया और गांधी जी ने अब कांग्रेस पर भी असहयोग आंदोलन आरंभ करने का दबाव डाला और उन्होंने खिलाफत को एक अच्छे अवसर के रूप में देखा और इस समय असहयोग आंदोलन आरंभ करने पर मुस्लिमों मुस्लिमों का भरपूर सहयोग मिलना तय था और इस तथ्य ने भी असहयोग की पृष्ठभूमि तैयार की। अब बात होती है असहयोग आंदोलन के आरंभ की, तो कांग्रेस और भारतीय जनता ने जनता इस उम्मीद से थी कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद ब्रिटिश सरकार शासन व्यवस्था में उनके अधिकारों का विस्तार करेगी, पर 1919 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों और Rowlatt Act जैसी छलावों ने उनकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। और अंततः आप देखेंगे उन्नीस गांधी जी ने 1920 में 22 जून की दिन था, 22 जून 1920 की घटना थी, वायसराय को चेतावनी दे, चेतावनी देते हुए एक पत्र लिखा और जिसमें उन्होंने इस बात का उल्लेख भी किया था कि कुशासन करने वाले शासकों को सहयोग देने से इनकार करने का अधिकार हर आदमी को है। उन्होंने पत्र में इस बात का भी जिक्र किया कि यदि सरकार भारतीयों को सुशासन देने के अपने वादे से पीछे कदम हटाती है तो वे असहयोग आंदोलन छेड़ने के लिए बाध्य होंगे। और सरकार की तरफ से आप देखेंगे कोई संतोषजनक जवाब नहीं दिया गया और इस संतोषजनक जवाब ना मिलने के कारण गांधी जी ने 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू कर दिया। 1 अगस्त 1920 को सारे देश में हड़तालें आयोजित की गईं और प्रदर्शन हुए और सभाओं का आयोजन किया गया। सितंबर 1920 में कलकत्ता में आयोजित कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में कांग्रेस ने आंदोलन को मंजूरी भी दे दी और दिसंबर 1920 के नागपुर के वार्षिक अधिवेशन में असहयोग प्रस्ताव को विधिवत पास किया गया। और इस, इस प्रस्ताव में आंदोलन से संबंधित कार्यक्रमों के कार्यक्रम के अलावा अन्य बातों पर भी विचार विस्तार से चर्चा की गई। और असहयोग आंदोलन के एक कार्यक्रम है, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। नकारात्मक कार्यक्रम, निगेटिव प्रोग्राम कह लीजिए, सरकार के संदर्भ में आप देखिए। इसमें आप देखेंगे कि सरकारी या अर्ध सरकारी स्कूलों, कॉलेजों, न्यायालयों और 1919 के सुधारों पर आधारित परिषदों के चुनाव का बहिष्कार किया जाए। सरकारी उपमाओं, राय बहादुर और स्थानीय संस्थाओं की मनोनीत सीटों से त्यागपत्र दिया जाए। सरकारी और अर्ध सरकारी कार्यक्रमों में शामिल होने से इनकार कर दिया जाए। और सैनिक और लिपिक पदों पर भारतीयों द्वारा अंग्रेजों को प्रशासन और अपनी मातृभूमि के शोषण करने में सहायता करने से इनकार कर दिया जाए। अंग्रेजी वस्तुओं और उत्पादों का बहिष्कार किया जाए। और इसमें सकारात्मक कार्यक्रम क्या रहा है? राष्ट्रवादी आंदोलन के संदर्भ में राष्ट्रीय स्कूलों, कॉलेजों और निजी मध्यस्थ न्यायालयों की, जिसे पंचायत कहा जाता था, पूरे देश में स्थापना की जाए। इसकी क्या स्थापना की जाए, ये भी बात हुई इसमें। आप देखिए पॉजिटिव पॉइंट में, और ये आप लोग कुछ पॉइंट इसमें से याद रखिएगा। और हाथ से सूत कताई और बुनाई को पुनर्जीवित कर स्वदेशी और खादी को लोकप्रिय बनाया जाए। हिंदुओं और मुसलमानों के बीच एकता का विकास किया जाए और हरिजन कल्याण के लिए अस्पृश्यता समाप्त कर अन्य सुधार करना, महिलाओं का उत्थान और उनके विकास के लिए प्रयत्न करना। पहली अगस्त, एक अगस्त 1920 को जिस दिन असहयोग आंदोलन शुरू हुआ, उसी दिन आप देखेंगे तिलक साहब का, बाल गंगाधर तिलक का क्या हो गया, क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है उनकी। और आप देखेंगे गांधी जी के असहयोग के प्रस्ताव का विरोध करते हुए एनी बेसेंट ने कहा कि यह प्रस्ताव भारतीय स्वतंत्रता को सबसे बड़ा धक्का है और एक मूर्खतापूर्ण विरोध तथा समाज और सभ्य जीवन के विरुद्ध संघर्ष की घोषणा है। एक कथन आप लोगों को एनी बेसेंट का जरूर याद रखिएगा। कई बार आप देखते हैं कि पूछ लेता है कि गांधी जी के असहयोग के प्रस्ताव का विरोध करते हुए एनी बेसेंट ने क्या कहा था, या या आप देखेंगे कथन दे देगा और पूछ लेगा कि ये किसने कहा था, तो एनी बेसेंट ने, ठीक है। और आप देखेंगे सुरेंद्र नाथ बनर्जी, मदन मोहन मालवीय, सी आर दास, बिपिन चंद्रपाल, मोहम्मद अली जिन्ना, शंकरन नायर, सर नारायण चंदावरकर ने प्रारंभ में इस प्रस्ताव का विरोध किया था। फिर भी अली बंधुओं और मोतीलाल नेहरू के समर्थन से प्रस्ताव पारित हो गया था। और आप देखिए गांधी जी उस समय प्रस्ताव पारित करें या प्रस्ताव लाएं, वो पास ना हो, ये संभव भी तो नहीं था। एनी बेसेंट, मोहम्मद अली जिन्ना और बिपिन चंद्रपाल, जी एस खापर्डे ने जैसे नेताओं ने गांधी के प्रस्ताव से असंतुष्ट होकर कांग्रेस को त्याग पत्र दे दिया था कांग्रेस से। और नागपुर अधिवेशन का ऐतिहासिक दृष्टिकोण से इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर वैधानिक साधनों के अंतर्गत स्वराज प्राप्ति के लक्ष्य को त्याग कर सरकार का सक्रिय विरोध करने की बात स्वीकार की गई थी।
और आंदोलन शुरू करने से पहले महात्मा गांधी ने केसर हिंद की उपाधि वापस कर दी थी अंग्रेजों को, और जमनलाल बजाज ने अपनी राय बहादुर की उपाधि भी वापस कर दी थी। असहयोग आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाले पहले प्रमुख नेता थे मोहम्मद अली, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और प्रांतीय कांग्रेस कमेटियों को भाषाई आधार पर पुनर्गठित किया गया था। और नागपुर प्रस्ताव में यह भी कहा गया था कि बाद में जनता को सरकार सरकारी नौकरियों से इस्तीफा देने और कर की अदायगी न करने के लिए भी कहा जा सकता है। असहयोग आंदोलन के दौरान ही गांधी जी ने एक वर्ष के भीतर आज़ादी की बात भी कही थी और क्रांतिकारी आतंकवादियों के तमाम गुटों ने इस आंदोलन को अपना समर्थन भी दिया था। और शिक्षा का बहिष्कार पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक सफल भी रहा था, मद्रास में इसे सफलता नहीं मिली थी। वकीलों ने बड़े पैमाने पर अदालतों का बहिष्कार तो नहीं किया, लेकिन देश के में जाने माने वकीलों के वकालत छोड़ने से लोग बहुत प्रोत्साहित भी हुए। केरल में मालाबार में असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन ने खेतीहर मुसलमानों को उनके भूस्वामियों के खिलाफ संघर्ष छेड़ने के लिए उकसाया, लेकिन दुर्भाग्य से आंदोलन में यहाँ कहीं कहीं सांप्रदायिकता का रूप भी अख्तियार देखने को मिला। अवध में एका आंदोलन चला और यह जमींदारों के उखाड़ फेंकने के लिए था। असहयोग आंदोलन अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ देश देशव्यापी संघर्ष का जनसंघर्ष का पहला प्रयास था। ठीक है, और इसकी आंदोलन की अगर हम लोग प्रगति की बात करें तो आप देखें कि 1920 की बात है। 1920 के प्रारंभ से ही आंदोलन के कार्यक्रमों पर अमल होने लगा और आप देखेंगे आंदोलन की प्रगति दो रूपों में परिलक्षित हुई। प्रथम अखिल भारतीय असहयोग स्तर पर और क्षेत्रीय स्तर पर किसानों आंद, किसान आंदोलनों के रूप में, जैसे प्रतापगढ़ किसान आंदोलन हो गया, इसे निम्न बिंदुओं के अंतर्गत व्यक्त किया गया है। इसमें आप देखेंगे विधान परिषदों के चुनाव का बहिष्कार हो, गांधी सहित कई नेताओं ने अपने पदक उपाधियों को वापस कर दिया। सी आर दास नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल आदि ने वकालत छोड़ दी। सरकारी स्कूलों का बहिष्कार कर काशी विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ, राष्ट्रीय कॉलेज लाहौर, जामिया मिलिया इस्लामिया दिल्ली आदि राष्ट्रीय कॉलेजों की स्थापना की गई। और मौलवियों ने जिहाद अथवा हिजरत देशांतरण का फतवा जारी किया। मोहम्मद अली ने मुसलमानों से सेना की नौकरी छोड़ने की अपील भी की। लोगों ने चरखा चलाने, खद्दर पहनने और अस्पृश्यता निवारण और हिंदू मुस्लिम एकता के प्रति प्रतिबद्धता भी जताई। नवंबर 1921 में फ्रेंच प्रिंस ऑफ वेल्स के आगमन के अवसर पर हड़ताल आयोजित कर उनका बहिष्कार भी किया गया और इस आंदोलन ने कई स्थानीय आंदोलनों को जन्म दिया। असम में जैसे चाय बागान मजदूर हड़ताल पर गए, बंगाल और असम के रेल कर्मचारियों ने हड़ताल की, आंध्र के वन कानून के खिलाफ आंदोलन हुआ, राजस्थान में किसानों आदिवासियों ने आंदोलन किया एक तरह से। तो इस समय भी आप देखिए, एक बात आप लोगों ने देखी है और मुझे लगता है कि समझ भी गए होंगे कि देखिए अंग्रेज शोषण सभी का कर रहे थे, बस उनका शोषण का तरीका अलग अलग था।
और पंजाब में अकालियों ने गुरुद्वारों पर भ्रष्ट महंतों के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया। आंध्र प्रदेश की प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने कर न देने का निश्चित किया और गांधी ने उन्हें मना कर दिया। और विदेशी कपड़ों का बहिष्कार सबसे सफल भी रहा। जगह जगह विदेशी कपड़े एकत्रित कर उन, उनकी होली जलाई गई। 1920-21 में जहां 1.2 अरब रुपए मूल्य के विदेशी कपड़ों का आयात हुआ था, वहीं आप देखेंगे उन्नीस सौ इक्कीस इक्कीस बाईस में यह घटकर सत्तावन करोड़ रुपए का रह गया था। एक तरह से आप देखिए कि हम लोग आयात का मतलब होता है हम लोग कुछ खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब होता है हम लोग कुछ बेच रहे हैं। तो आप देखिए आयात भी में कमी हुई और खादी राष्ट्रीय आंदोलन के का प्रतीक बन गई। खादी और चरखे का खूब प्रचार हुआ। आज भी आप देखते हैं कि हमारे देश के जो नेता हैं वो इसका फायदा उठाते रहते हैं, देखते रहते हैं आप लोग चरखा पे उन्हें। और आंदोलन के लिए स्थापित तिलक स्वराज फंड को लक्ष्य एक करोड़ रुपया से ज़्यादा की प्राप्ति हुई, तो ये भी देखने को मिलेगा। आंदोलन का स्थगन, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि आंदोलन बीच में रोक भी दिया गया था। एक हुआ था चौरी चौरा कांड, इसे जरूर याद रखिएगा, चौरी चौरा कांड। ये बात है पंद्रह कब की, पाँच फरवरी 1922 की, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले की है। चौरी चौरा नामक एक स्थान है, यहाँ पर आंदोलनकारियों ने की एक भीड़ ने पुलिस कार्रवाई से नाराज होकर 21 पुलिसकर्मियों को थाने में बंद करके आग लगा दी थी और इस घटना में सभी 21 पुलिसकर्मी मारे गए थे। और गांधी के लिए गांधी के लिए सत्य और अहिंसा का प्रश्न स्वराज से बड़ा था। और इन्होंने आप देखेंगे उन्होंने आंदोलन को स्थगित किए जाने की घोषणा कर दी, यानी कि गांधी जी ने। और गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को बारदौली में कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में असहयोग आंदोलन को स्थगित करने का प्रस्ताव पारित कराया। और गांधी जी के इस निर्णय को की नेहरू और सुभाष सुभाष चंद्र बोस ने सहित सभी अग्रणी नेताओं ने निंदा भी की थी, आलोचना भी की थी। लेकिन आप देखिए यहाँ भी कुछ कहा जाता है कि अगर गांधी जी ऐसा ना करते तो आप देखिए उस तरफ से भी आप देखिए हिंसा का जवाब हिंसा से दिया जाता तो बहुत सारा नुकसान भी देखने को मिलता। और फिर गांधी जी का जो अहिंसा की बात होती थी, सत्य की बात होती थी, उस पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा होता। लेकिन दूसरी तरफ आप सभी जानते हैं कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो यहाँ भी आप लोगों को कुछ इनकी बुराई करते दिख जाएंगे, कुछ इनकी आप देखिए सही ठहराते हैं इनके इस कदम को। तो ये भी बात रही। आप सभी जानते हैं कि कोई भी आंदोलन हो या आप देखिए कोई और काम हो, उसकी आलोचना की जाती है, उसकी समीक्षा की जाती है, उसकी उपलब्धियां क्या रही हैं और उस उसकी आपकी कमियां क्या रही हैं, उन सबको देखा जाता है। और सिविल सर्विस में और स्टेट PCS में आप देखते हैं कि मुख्य परीक्षा में इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया, यानी कि रोक दिया गया।
और इसकी आलोचनात्मक अगर हम लोग समीक्षा करें तो असहयोग आंदोलन को ऐसे वक्त पर रोका गया या स्थगित करने से जब जन उभार चरम पर था और गांधी जी के ऊपर गंभीर आरोप लगाए गए और विद्वानों ने इस संबंध में निम्नलिखित विचार रखे। इसमें आप देखिए कहा गया कि आंदोलन पर अब गांधी का अधिकार नहीं रह गया था, वह अब जनसाधारण के हाथों में पहुंच गया था और गांधी आंदोलन पर अपना नेतृत्व बनाए रखना चाहते थे, क्योंकि उन्हें डर था कि यदि एक बार आंदोलन जनसाधारण के हाथ में चला गया तो बुजुर्गा वर्ग के हितों की रक्षा करना मुश्किल हो जाएगा। यानी कि आप देखिए जो पूंजीवादी लोग थे, यानी कि व्यापारी थे, उनके पक्ष में ऐसा कहा गया कि गांधी जी थे, गांधी जी पर ये आरोप लगाया गया। और आप देखेंगे विचार का उपयुक्त विचार का समर्थन करते हुए कहा गया यदि कारण था तो गांधी जी ने आंध्र प्रदेश में कर ना देने के आंदोलन को सहमति नहीं दी और कांग्रेस कार्य समितियों ने किसानों से कहा कि भू राजस्व ना देना देश के हित के विपरीत, हितों के विपरीत और कांग्रेस की नीतियों के विरुद्ध है। और आप देखेंगे कार्य समिति ने जमींदारों को आश्वासन दिया कि कांग्रेसी आंदोलन का उद्देश्य जमींदारों के कानूनी अधिकारों को किसी प्रकार से हानि पहुंचाना नहीं था। और, और आप देखेंगे ये भी कहा गया कि किसानों द्वारा जमींदारों को लगान ना देना तो विरोध देना तो विरोध का सर्वाधिक शांतिपूर्ण और यद्यपि अत्यधिक क्रांतिकारी तरीका है और अहिंसा का वास्तविक उद्देश्य वर्गीय हितों की रक्षा और वर्ग शोषण को बनाए रखना है। और आप देखेंगे ऐसे विद्वानों ने अहिंसा पर भी सवाल खड़ा किया है। उनका विचार था कि अहिंसा एक बुजुर्गा अवधारणा है जो अंतिम संघर्ष को तिलांजलि देने और मूलभूत परिवर्तन को रोकने के लिए प्रयोग की गई है। तो ये कहकर गांधी जी पर एक तरह से उंगलियां उठाई गई। और इस प्रकार उपयुक्त धारणा के समर्थक विद्वानों का विचार है कि यदि आंदोलन को जारी रखने रहने दिया जाता तो सारा देश उत्तेजित हो उठता और तब साम्राज्यवाद के साथ साथ जमींदारी व्यवस्था का भी अंत हो जाता। और इसके विपरीत आप देखेंगे विद्वानों का एक दूसरा वर्ग आंदोलन के स्थगन के उपयुक्त उपरोक्त मत को नकारते हुए इसे सही समय पर लिया गया निर्णय भी ठहराते हैं। इस वर्ग के विद्वानों का तर्क इस तरह से है। आपको बताया ना कि कुछ लोग आप देखेंगे गांधी जी से नाराज देखेंगे, कुछ इनके पक्ष में देखेंगे और कहेंगे कि ये सही निर्णय लिया गया था। आंदोलन को आरंभ हुए एक वर्ष से अधिक का समय हो गया था और सरकार का हट बरकरार था और इससे पहले कि आंदोलन किसी अन्य कारण से कमजोर होता, इसे वापस ले लेना ही ठीक था। 1921 में उत्तरार्ध में कुछ स्थानों को छोड़कर अन्य जगहों पर आंदोलन कमजोर हो रहा था। स्कूलों, अदालतों, विदेशी कपड़ों के बहिष्कार में कमी आने लगी थी और रैलियों में भी लोग कम संख्या में जुट रहे थे। ऐसे हालात में आंदोलन की वापसी का सही निर्णय था।
कोई भी आंदोलन लगातार नहीं चलाया जा सकता है। संघर्ष विराम संघर्ष आप लोग सुनते रहते हैं ना, तो जनता की त्याग करने और दमन सहने की एक सीमा होती है। ऐसी स्थिति में आप देखेंगे आंदोलन को स्थगित करना एक रणनीति हो सकती है ताकि जनता अगले संघर्ष के लिए तैयार हो सके। असहयोग आंदोलन की रणनीति यह थी कि यदि अहिंसा पर आधारित आंदोलन के प्रति ब्रिटिश सरकार हिंसात्मक कार्रवाई करेगी तो उसका दमनात्मक स्वरूप सामने आएगा जो जनमत को उसके खिलाफ कर देगा। चौरी चौरा की घटना इस रणनीति के विरुद्ध मानी जाती है और हिंसा का जवाब सरकार हिंसा से देती और दमन करती और आंदोलनकारियों का मनोबल टूट जाता। आप लोगों को बताया ना कि आप देखिए कि अगर हिंसा पूर्वक तरीके से आप आंदोलन करते हैं तो सरकार भी वही रवैया आपके साथ रखेगी और एक तरह से सरकार को तो एक मौका मिल जाएगा। आंदोलन के स्थगन का एक अन्य महत्वपूर्ण कारण यह भी था कि गांधी बारदौली से सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ करना चाहते थे और चाहते थे कि जब यह आंदोलन आरंभ हो तो सारे देश में कहीं भी हिंसा ना हो, और उनका सोचना था कि हिंसा होने पर सरकार उसी बहाने अयोग्य आंदोलन का दमन करेगी और आरंभ में ही असफल हो जाएगा वो। और गांधी का निर्णय बुजुर्गा हितों से नहीं जुड़ा था, कहीं भी जमींदारी को खत्म करने का आंदोलन नहीं चला चल रहा था। और इस अवधि में आप लोग देखेंगे, इस अवधि में जहां जहां कहीं किसान आंदोलन चल रहे थे वहां जमींदारों द्वारा अवैध वसूली और मनमानी मालगुजारी खत्म किए जाने की मांगें की गई हो। और उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट है कि आंदोलन को स्थगित करने का गांधी का निर्णय सही था और जनता की ऊर्जा उस, उसका उत्साह मनोबल बरकरार रखा रहा था जो सविनय अवज्ञा और भारत छोड़ो आंदोलन में दिखाई देता है। असहयोग आंदोलन के दमन की स्थिति में राष्ट्रीय आंदोलन के तहत किसी अन्य बड़े आंदोलन की संभावना क्षीण हो जाती। और आप देखिए कि आप लोग अगर सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों से कहा जाता है कि आप लोग दोनों पहलुओं को देखकर देखिए समीक्षा किया करिएगा, किसी एक को नहीं। दोनों पक, दोनों सिक्के मतलब सिक्के के दोनों पहलुओं को आप लोगों को देखना होगा। अब हम ला, हम लोग बात करते हैं असहयोग आंदोलन की उपलब्धियां क्या रही हैं। असहयोग आंदोलन की उपलब्धियां क्या रही हैं, तो इसमें आप देखेंगे आंदोलन काल में कांग्रेस की सदस्य संख्या 50 लाख तक पहुंच गई थी। सबसे बड़ी तो उपलब्धि आप यही देख सकते हैं। अब कांग्रेस सही अर्थों में एक अखिल भारतीय संस्था बन गई थी। किसान, मजदूर, दस्तकार, व्यापारी, व्यवसायी, कर्मचारी, पुरुष, महिलाएं, बच्चे, बूढ़े सभी कांग्रेस के साथ थे अब। और सारे देश में शायद ही कोई ऐसी जगह ऐसी बची थी जहां आंदोलन का असर ना पड़ा हो। और इस प्रकार असहयोग आंदोलन ने पहली बार देश भर के लोगों को एकजुट किया था और यह इसकी एक बड़ी उपलब्धि मानी जाती है।
और इस आंदोलन ने यह भी दिखाया कि हिंदुस्तान की जिस जनता को दीनहीन, निरक्षर और स्वशासन की अयोग्य समझा जाता था, वही जनता आज़ादी के संघर्ष में पूरे मनोयोग से जुटी थी। और आज़ादी के संघर्ष की जटिलता को ना समझते हुए भी स्वराज का मुद्दा हर हिंदुस्तानी के दिल को छूता था। और यह पहला अवसर था जब राष्ट्रीयता ने गांव, कस्बों, स्कूल सभी को प्रभावित किया था। और सांप्रदायिक एकता आप देखिए, यदि मोपला विद्रोह को छोड़ दें तो इस आंदोलन की बड़ी उपलब्धि यह भी थी, यह एकता एकता आंदोलन की सफलता में सहायक से सहायक थी। और संघर्ष में हिंदुओं और मुसलमानों ने कंधे, आप देखिए, कंधे से कंधे मिलाकर आप देखिए लड़ाई लड़ी। और गांधी ने कई बार मस्जिदों से भाषण भी दिए और कई जगह आप देखेंगे गिरफ्तार लोगों में दो तिहाई से अधिक मुसलमान भी होते थे। तो हिंदू मुस्लिमों में एकता भी देखी गई। आंदोलन की एक उपलब्धि यह भी रही कि स्वदेशी के प्रचार और विदेशी के बहिष्कार से स्वतंत्रता संघर्ष के लिए जन आधार तैयार किया गया, जो आगे के आंदोलनों के लिए महत्वपूर्ण साबित हुआ। और कुछ विद्वानों का विचार ही यदि गांधी इंग्लैंड से वार्तालाप कर पाए तो यह असहयोग के कारण हुई है। और इस आंदोलन ने गांधी जी के पीछे चलने वाले अपान अपार जनसमूह की शक्ति से ब्रिटिश राज का परिचय भी कराया। और आप देखेंगे मालिक और गुलाम का संबंध समाप्त हुआ और उसका स्थान एक संवाद में दो बराबर की साझेदारों ने ले लिया। एक विद्वान का विचार है कि वर्तमान समय में दो देशों के बीच सत्याग्रह द्वारा सच्चे वार्तालाप का इससे बेहतर उदाहरण नहीं मिल पाएगा। अब आप देखिए खिलाफत और गांधी जी के बारे में जान लीजिए। खिलाफत आंदोलन की बात हो रही है। गांधी जी ने एक बार अपने जीवन का उद्देश्य बताते हुए कहा था कि जनता के हृदय परिवर्तन के द्वारा उसमें अहिंसा का प्रसार और हिंदू मुस्लिम एकता की भावना जागृत करना उनका जीवन का उद्देश्य है। और जिस समय आप देखिए कि गांधी जी भारत लौटते हैं, उस समय आप देखिए हिंदू मुस्लिमों के बीच काफ़ी खाई आ चुकी थी। अपने इसी विचार के अनुरूप उन्होंने खिलाफत के मुद्दे को दोनों संप्रदायों के बीच एकता के अच्छे अवसर के रूप में देखा। और अब देखेंगे कि खिलाफत के प्रश्न से भारत का कोई प्रत्यक्ष संबंध नहीं था, फिर भी गांधी ने खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व स्वीकार किया। एक तरह से भावनात्मक रूप से आप देखेंगे मुस्लिम इससे जुड़े हुए थे। वायसराय को लिखे पत्र में उन्होंने खिलाफत की समस्या के न्यायपूर्ण हल और भारत के लिए सुशासन को ब्रिटिश साम्राज्य की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण बताया और इस प्रकार उन्होंने दोनों ही मुद्दों को समान महत्व दिया। क्या दिया? समान महत्व दिया। और गांधी जी ने घोषणा की कि खलीफा की सहायता करना हर हिंदू का कर्तव्य है। उन्होंने कांग्रेस पर खिलाफत आंदोलन को स्वीकार करने के लिए दबाव भी डाला और उन्होंने कहा कि यदि सरकार खिलाफत जैसे महान ध्येय के संबंध में धोखा देती है तो हमारे लिए असहयोग करने के सिवाय कोई चारा नहीं रह जाता है। और गांधी जी का विचार था कि मुसलमानों के हृदय को जीतने का इससे अच्छा मौका फिर नहीं आएगा। और इस प्रकार आप देखेंगे गांधी जी राष्ट्रीय आंदोलन की सर्वोत्तम रणनीति में मुस्लिम संप्रदाय को एक अनिवार्य और अहम घटक के रूप में देखते थे और कालांतर की घटनाओं में ने ये साबित भी किया कि वह घटनाओं ने साबित किया कि वह गलत थे। और खिलाफत और असहयोग को एक साथ जोड़ने की उनकी रणनीति की आलोचना इस प्रकार की जाती है। जैसा कि आपको बताया कि कुछ इसके पक्ष में भी होंगे, कुछ उसके पक्ष में होंगे, ये भी देखने को मिलेगा। इसमें आप देखें कि सर्व इस्लामाबाद का राष्ट्रवाद से स्वाभाविक द्वेष होता है और यह विचारधारा राष्ट्रीयता की सीमा को तोड़ती है। वह अंतर्राष्ट्रीयता तक, जैसे जिसे प्राचीन भारतीय विचारधारा में वसुधैव कुटुम्बम कहा गया, भी नहीं जाती है। और आप देखेंगे वह मूल के प्रति आकर्षित होती है जहां से निकलकर वह सारी दुनिया में फैली है। और इस मूल के प्रति आकर्षण राष्ट्र के प्रति विकर्षण पैदा करता है। मोहम्मद अली ने कहा कि यह सोचना भूल है कि भारत के बाहर जो कुछ हुआ है उस आधार पर हिंदू मुसलमानों के बीच मतभेद मिट जाएंगे। उन्होंने कहा है कि वे मुसलमान पहले हैं और भारतीय बाद में हैं। अभी आप देखते हैं कि पहले भारतीय हैं और फिर मुसलमान हैं, फिर हिंदू हैं, ये बात होती है। उस समय आप देखिए अलग ही देखा जा रहा था। अरब देशों और यूरोप की गैर मुस्लिम आबादी तुर्की सल्तनत की दासता से मुक्ति पाने के लिए आंदोलन कर रही थी और साथ ही स्वयं तुर्की ने तुर्की में कमाल अत्ता तुर्क के नेतृत्व में युवा तुर्क आंदोलन खलीफा के रूढ़िवादी शासन का अंत कर तुर्की में आधुनिक लोकतंत्र स्थापित करना चाहा। और इस प्रकार आप देखें कि खिलाफत आंदोलन कट्टर धार्मिक और प्रतिक्रियावादी आंदोलन आंदोलन ही साबित होता है। और जब हम खुद अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे थे तब खलीफा के सामंती शासन का समर्थन करना कितना तर्कसंगत था। ये कहकर आप देखिए गांधी जी पर उंगलियां उठाई जाती हैं या आप कहिए गांधी जी को गलत ठहराया जाता है। और बाद के दिनों में आप देखेंगे तुर्की में खिलाफत अप्रासंगिक हो गई और युवा तुर्क आंदोलन सफल होगा और कमाल पाशा 1923 में वहां का वास्तविक शासक बना। उसने सुल्तान का वह पद समाप्त कर तुर्की को गणतंत्र घोषित कर दिया। और कुछ भारतीय मुसलमानों ने कमाल पाशा को खलीफा के साथ अच्छा व्यवहार करने को कहा, तो यह महसूस करते हुए कि जब तक खिलाफत रहेगी तब तक अंतर्राष्ट्रीय हस्तक्षेप का अवसर बना रहेगा। और ये अतः कमाल पाशा ने खलीफा के नाम मात्र पद को भी 1924 में समाप्त कर दिया। कब? 1924 में। गांधी जी ने जिन दो धर्मों के बीच एकता और प्रयास एकता का प्रयास किया, उनके बीच सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और पारंपरिक अंतर अंतर को वह या तो समझ नहीं पाए, या आप देखिए समझकर भी यह मानने की भूल की कि ये अंतर मिट जाएगा। उन्होंने ईश्वर अल्लाह तेरे तेरो नाम का गान तो किया, पर दोनों संप्रदायों के बीच सहभोज या फिर वैवाहिक संबंध स्थापित करने की बात कभी नहीं की। और इससे स्पष्ट होता है कि कहीं ना कहीं वे भी यह मानते थे कि वास्तविक एकता असंभव है। और आप देखिए कि उस समय ये हो सकता था।
और गांधी ने, ने को मालूम होगा कि आप देखिए हिंदू मुस्लिम कभी आपस में एक नहीं हो सकते हैं। अंग्रेजों के आने से पहले मुसलमान यहाँ शासक वर्ग थे और अंग्रेजों के जाने के बाद चुनाव आधारित व्यवस्था में वह शासित शासित वर्ग ही रहता, ऐसी आशंका मुस्लिमों में व्याप्त थी और ऐसी स्थिति में वह हिंदू समुदाय से वास्तविक एकता नहीं स्थापित कर सकता था और गांधी जी इस बात को नहीं समझ पाए। और खिलाफत आंदोलन का भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से यदि कोई संबंध बनता था तो उसे अवसरवाद ही कहा जा सकता है। और मोहम्मद अली अली ने मुसलमानों से भारतीय स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करने को कहा, क्योंकि एक गुलाम भारत तुर्की और खलीफा की मदद नहीं कर सकेगा। और दूसरे अर्थों में भारत को इसलिए आज़ाद होना था ताकि वह खलीफा और तुर्की की सहायता कर सके। और कुछ विद्वानों ने इसे सुविधा पर आधारित गठबंधन माना है। गांधी ने खिलाफत का उपयोग हिंदू मुस्लिम एकता के प्रसार और राष्ट्रीय आंदोलन को सशक्त करने के लिए किया, तो अली बंधुओं ने इसका उपयोग सर्व इस्लामी उद्देश्य के लिए किया। तो ये कहा जाता है, देखिए गांधी जी की एक तरह से आलोचना की जाती है। खिलाफत आंदोलन के प्रभाव आप लोग देख लीजिए। खिलाफत आंदोलन के निम्नलिखित प्रभाव भी हुए। जनसाधारण में जागृति। खिलाफत आंदोलन से जनसाधारण में जागृति यानी कि जागरूकता उत्पन्न हुई और विशेषकर मुसलमानों में। भले ही इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य इस्लाम धर्म का बचाव था, और परंतु इसके अन्य उद्देश्यों में कुछ ऐसे भी थे जिनसे आप देखें भारतीय मुसलमानों में राजनीतिक जागृति की वृद्धि हो गई और देश के अन्य वर्गों के लोगों में भी इसका विरोध किया गया। इंग्लैंड द्वारा तुर्की साम्राज्य का विभाजन मुसलमानों के हित में नहीं था और ऐसा सब कुछ करना उनके साथ अन्याय करना है। और एकता की दिशा में नया मोड़। खिलाफत आंदोलन ने भारत में हिंदुओं और मुसलमानों के बीच पहले से चली आ रही एकता को नया आयाम दिया और दोनों संप्रदाय के लोगों ने एक दूसरे के सुख दुख को समझा और अब वे एक दूसरे के द्वारा चलाए जा रहे आंदोलनों में कंधे से कंधा मिलाकर भाग लेने लगे। ये भी आप देखिए उपलब्धि कह सकते हैं आप लोग खिलाफत आंदोलन की। अंग्रेजों के प्रति मुसलमानों में अविश्वास। कांग्रेस तो सदैव अंग्रेजों को संदेह की दृष्टि से देखती थी, लेकिन खिलाफत आंदोलन से यह स्पष्ट हो गया कि अंग्रेज मुसलमानों के मित्र नहीं हैं और इस आंदोलन ने मुस्लिम लीग को यह शिक्षा अवश्य दी कि उसे अंग्रेज सरकार के प्रति अपने व्यवहार में सावधान रहना चाहिए। राष्ट्रीय आंदोलन को नई ऊर्जा। हिंदू मुस्लिम दोनों ही समुदाय का अंग्रेजी सरकार द्वारा अपनाई गई नीतियों से पूर्णतः विश्वास उठ गया और दोनों ही समुदाय के लोगों ने असहयोग आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाई और दोनों समुदाय के समुदाय की एकता ने असहयोग आंदोलन को जन आंदोलन में परिवर्तित कर दिया और इसने राष्ट्रीय आंदोलन को एक नए जोश से भर दिया।
फिर आप देखिए विराम काल देख लीजिए, ये 1922 से लेकर 1929 के बीच। सो स्वराजवादी और रचनात्मक कार्य देख लीजिए। फरवरी 1922 में असहयोग आंदोलन वापस ले लिए जाने और शीघ्र ही गांधी जी को गिरफ्तार किए जाने के बाद राष्ट्रीय आंदोलन में संघर्ष विराम की स्थिति उत्पन्न हो गई और राष्ट्रीय आंदोलन का यह विराम काल 1929 तक आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसलिए 1922 से लेकर 1929 के काल को राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में विराम काल के नाम से आप लोग जानते हैं। और ब्रिटिश सरकार द्वारा 1919 में पारित अधिनियम के अंतर्गत विधान परिषद के चुनाव की घोषणा की गई तो कांग्रेस में दो भिन्न मत उपस्थित हुए। पहले मत का समर्थन करने वाले लोगों में आप देखेंगे चुनाव में भाग लेकर परिषदों में प्रतिनिधित्व करना चाहते थे, ये पहला आप देखिए गुट था इसमें। और इसमें मत का समर्थन करने वाले में आप देखेंगे पर, परिवर्तनवादी कहलाए, क्योंकि ये परिषदों के प्रतिनिधि के रूप में परिषदों में ही भारत के भारत विरोधी नीतियों का विरोध कर सरकार के के साथ असहयोग करने की नीति में विश्वास करते थे। और इस मत का समर्थन अगर आप लोग देखें मोतीलाल नेहरू ने किया, सी आर दास ने किया। और दूसरे मत के समर्थक थे अपरिवर्तनवादी। और इस मत के समर्थक विराम काल में रचनात्मक कार्यों के माध्यम से जनता को नए आंदोलन के लिए तैयार करने के समर्थक था और रणनीति में किसी प्रकार की किसी प्रकार के परिवर्तन का विरोधी था ये। और परि, परिषद में सदस्यता के समर्थक वर्ग का नेतृत्व सी आर दास और मोतीलाल नेहरू कर रहे थे और जिन्होंने अब गया अधिवेशन 1922 में अपने प्रस्ताव के विरोध के कारण 1923 में एक नई पार्टी का गठन किया था, कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का। और यही बाद में आप देखेंगे स्वराज पार्टी के नाम से प्रसिद्ध हुई। ये आप देख लीजिए स्वराजवादियों का तर्क देख लीजिए, क्या देख लीजिए, तर्क देख लीजिए। स्वराजवादियों का मानना था कि यदि कांग्रेस विधान परिषदों में हिस्सा नहीं भी लेती है तो भी विधान परिषद परिषदें कार्य करती रहेंगी और चुनाव में अन्य राजनीतिक दल बड़े पैमाने पर भाग ले सकते हैं और इससे जनता पर कांग्रेस का प्रभाव कम हो सकता है और महत्वपूर्ण पदों पर गैर कांग्रेसी का प्रभुत्व संभव है और उसकी कोशिश कांग्रेस को कमजोर करने की होगी। इसे रोकने के लिए चुनाव में हिस्सेदारी आवश्यक है, जरूरी है। और इसमें एक और बात कही गई, सरकार यदि किसी गलत कानून को वैध करार देती है तो जन आंदोलन ना चलाए जाने की स्थिति में विधान परिषदों के माध्यम से ही उन्हें रोका जा सकता है, उनका विरोध किया जा सकता है। और इसमें आप देखिए सरकार की गलत सरकार की गलत नीतियों का परिषद के अंदर विरोध जब समाचार पत्रों के माध्यम से जनता तक पहुंचेगा तब उसमें राजनीतिक चेतना जागृत होगी, वह नए आंदोलन के प्रति तैयार भी होगी। और परिषद के अंदर विरोध की रणनीति असहयोग आंदोलन का विस्तार होगी तो बाहर विराम काल की रणनीति का हिस्सा होगी। और स्वराज पार्टी के विरोधी खेमे नो चेंजर्स यानी कि अपरिवर्तनवादी, जिनका नेतृत्व आप देखें वल्लभ भाई पटेल, राजेंद्र प्रसाद, सी राजगोपालाचारी कर रहे थे। और स्वराज पार्टी के परिवर्तनवादी वादियों के मध्य विवाद बढ़ता गया और एक समय ऐसा लगने लगा कि कांग्रेस का दूसरा विभाजन हो जाएगा। उस समय गांधी जी ने स्थिति को संभाल लिया। गांधी जी स्वराज कारणों से 1924 में रिहा, स्वास्थ्य कारणों से रिहा कर दिए गए। और गांधी जी को स्वराजवादियों की ईमानदारी, दृढ़ता और अनुशासन और अदम्य साहस पर पूर्ण विश्वास था। उन्होंने सी आर दास और मोतीलाल नेहरू के साथ संयुक्त बयान में स्वराजियों को कांग्रेस का अभिन्न अंग माना। और आप देखेंगे कि स्वराजियों को कांग्रेस के नेतृत्व में परिषद में नेतृत्व करने के लिए स्वीकृति भी मिली। और स्वराज दल की अगर सफलताएं आप लोग देखें तो चुनाव में स्वराजवादी दल को उल्लेखनीय सफलता मिली। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली की 101 सी, निर्वाचित सीटों में से 42 पर इनकी जीत हुई। और मध्य प्रांत में आप देखेंगे पूर्ण बहुमत मिला। बंगाल में सबसे बड़े दल और बंबई उत्तर प्रदेश में भी इन्हें अच्छी सफलता मिली। और जातिवाद और सांप्रदायिकता की लहर के कारण इन्हें मद्रास और पंजाब में असफलता का मुंह देखना पड़ा। और कार्यात्मक स्तर पर भी स्वराज दल ने महत्वपूर्ण सफलता अर्जित की, जो निम्नलिखित तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, देख सकते हैं। एक स्वराजी नेता विठ्ठल भाई पटेल को सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष बना बनवाने में इन्होंने सफलता अर्जित की। और स्वशासन की स्थापना के लिए संविधान में परिवर्तन, नागरिक स्वतंत्रता की बहाली, दमनकारी कानूनों की समाप्ति और देश देसी उद्योगों का विकास जैसे मुद्दों को सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में जोर जोर से उठाया गया। और आप देखेंगे बजट मांगों पर कई विधेयकों का सदन में पूर्ण बहुमत द्वारा विरोध किया गया और अंततः सरकार को इन्हें वापस कराने के लिए वीटो का सहारा लेना पड़ा और जिससे सरकार का असली चरित्र उजागर हुआ और भारत में लोकतंत्र की एक दिखावा मात्र है, ये भी लोगों की समझ में आया। नगर पालिका और स्थानीय निकायों में भी स्वराज्यों ने सफलता अर्जित की। सी आर दास कलकत्ता के मेयर चुने गए। रणनीति में परिवर्तन के विरोधियों ने भी स्थानीय निकायों में हिस्सा लिया, क्योंकि उनका विश्वास था कि रचनात्मक कार्यों में स्थानीय निकायों की मदद ली जा सकती है।
और अगर हम लोग स्वराजियों, स्वराजवादियों की सीमाएं और पतन देखें तो स्वराज पार्टी बहुत लंबे समय तक राष्ट्रीय आंदोलन में अपनी भूमिका नहीं निभा सकी और इसके पीछे कुछ कारण थे। कौन-कौन से कारण थे? सबसे बड़ा आघात इन्हें सी आर दास की डेथ के से लगा, यानी कि उनकी मौत से लगा। मोतीलाल नेहरू के खिलाफ उनके नास्तिक होने के कारण पहले ही वातावरण बनने लगा था और स्वराजवादियों में कोई प्रभावशाली नेतृत्व नहीं रह गया, और जब नेतृत्वकर्ता नहीं रह गया तो आगे कैसे बढ़ेगा। स्वराज्यों का विरोध मात्र विधेयकों को रद्द कराने तक सीमित था, इसे भी गवर्नर जनरल वीटो का प्रयोग कर पारित कर सकता था। और आप देखेंगे स्वराज्यों का विरोध बहुत सीमित था और इससे वह जनमानस को कोई प्रत्यक्ष लाभ नहीं पहुंचा सके और जनता में इनकी कोई पैठ नहीं बन पाई और ये मात्र अखबारों में छपी बातों को ही सत्य मानकर प्रफुल्लित होते रहे। स्वराज पार्टी में बाद के वर्षों में कुछ ऐसे लोग प्रवेश कर गए जो सत्ता में पद चाहते थे और सरकार द्वारा की गई रियायतों का समर्थन करते थे। इन लोगों के कारण स्वराज्यों की रणनीति को गहरा धक्का लगा और स्वराजियों के खिलाफ सरकार भी षड्यंत्र कर रही थी। और आप देखेंगे जब बंगाल में स्वराजी जमींदारों के खिलाफ काश्तकारों की मांग का समर्थन करने में असफल रहे तो इन काश्तकारों में अधिकांशतः मुसलमान थे। तब सरकार को मौका मिला और स्वराज पार्टी में सांप्रदायिक तत्वों को प्रवेश कराने में उसे सफलता भी मिली। और वास्तव में स्वराज पार्टी अपने भीतर घुसपैठ कर रहे सांप्रदायिक और पदलोभ तत्वों को रोकने में असफल हो जाती है। और N C Kelkar, M R Jayakar, Lala Lajpat Rai, Madan Mohan Malviya जैसे नेता जैसे नेता स्वराज पार्टी से जुड़ गए जो सत्ता में भागीदारी के समर्थक थे। और सरकार ने इनके चाटुकारों और हिंदू और मुस्लिम सांप्रदायिक ताकतें भी इसके लिए चुनौती बनी हुई थी। और एक और आप देखेंगे हिंदू सांप्रदायिक ताकतों ने स्वराजियों के खिलाफ मोर्चा खोल रखा था, तो दूसरी ओर आप देखेंगे सांप्रदायिक मुसलमान भी स्वराजियों को कोसने में पीछे नहीं थे। और परिणाम यह हुआ कि स्वराज पार्टी एकदम कमजोर हो गई और इन परिस्थितियों में पार्टी को और अधिक टूट से बचाने और संसदीय भ्रष्टाचार को रोकने और कार्यकर्ताओं को और अधिक निराश होने से बचाने के लिए अंततः 1926 से विधानमंडल में हिस्सा न लेने का फैसला किया गया। और स्वराज पार्टी जिस कारण बनी थी वह मुद्दा भी समाप्त होगा और आप देखेंगे स्वराज पार्टी स्वतः ही समाप्त हो गई। ये रचनात्मक कार्य भी रहे हैं, इन्हें भी देख लीजिए। यद्यपि सुधारों को अंदर से तोड़ने के लिए काउंसिलों में प्रवेश स्वराजवादियों का मुख्य उद्देश्य था, किंतु यह एकमात्र उद्देश्य नहीं था इनका।
और उनके पास सामाजिक आर्थिक सुधारों अथवा उन्नतकारी उन्नतकारी गतिविधियों की समझ थी, जिसे गांधी जी ने रचनात्मक कार्यक्रमों की संज्ञा दी थी। और गांधी जी का मानना था कि स्वतंत्रता संग्राम के रथ के दो पहिए हैं और रचनात्मक कार्यक्रमों और राजनीतिक प्रचार है। और उनके अनुसार रचनात्मक कार्यक्रम 18 बिंदुओं पर आधारित था, जिसमें हिंदू मुस्लिम एकता, अस्पृश्यता उन्मूलन, मद्य निषेध, स्वदेशी और बहिष्कार मुख्य थे। स्वराजवादी इन कार्यों की कार्यक्रमों की उपेक्षा नहीं कर सकते थे, क्योंकि वे जानते थे कि उन्हें काउंसिल छोड़कर कभी भी उन लोगों के साथ सविनय अवज्ञा में शामिल होना पड़ सकता है जो काउंसिल में शामिल नहीं हुए हैं। उनकी राजनीतिक शक्ति का श्रेय गांधी और कांग्रेस के साथ उनके निरंतर सहयोग को जाता था। और रचनात्मक कार्य कांग्रेस के दोनों गुटों, परिवर्तन विरोधी और स्वराजवादियों के लिए एक सामान्य मंच के रूप में उभरा था। फिर भी रचनात्मक कार्यों को क्रियान्वयन क्रियान्वयन करने में परिवर्तन विरोधी दल के मुकाबले में स्वराजवादी, जो काउंसिल में प्रवेश और संसदीय राजनीति में अधिक व्यस्त थे, अधिक सफलता प्राप्त न कर सके। और स्वराजवादी वर्ग संघर्ष की जगह आप देखेंगे वर्गों की सहिष्णुता में विश्वास रखते थे। उनके विचार में चूंकि हमारी सामाजिक व्यवस्था शताब्दी पुरानी थी, इसलिए यथास्थिति बनी रहनी चाहिए। और यद्यपि वे किसानों के प्रति न्याय के समर्थक थे, लेकिन वे समाज के धनी वर्गों की को प्रसन्न रखना चाहते थे, क्योंकि इनमें चुनाव में इन्हें काफ़ी आर्थिक सहायता मिलती थी। और आप देखेंगे रचनात्मक कार्यों के प्रति अपने समर्थन के दृष्टिकोण से स्वराजवादियों ने उनके क्रियान्वयन के साधन के रूप में विधान परिषदों की उपयोगिता स्वीकार की और विधान परिषदों के बाहर उनके कार्यक्रम काफ़ी सीमित थे। और एशियाई देशों की फेडरेशन और विदेशों में प्रचार की एजेंसियों के गठन के कार्यक्रमों की व्यापकता व्यापकता को देखते हुए उनके क्रियान्वयन की संभावना भी केवल वैचारिक स्तर तक रह सकती थी। और इस प्रकार आप देखेंगे स्वराजवादियों के रचनात्मक कार्यों को वैचारिक संदर्भ में ही देखा जा सकता है, क्योंकि व्यवहारिक धरातल पर उनके रचनात्मक कार्यों का दायरा बहुत कम था, सीमित था एक तरह से। कुछ और पॉइंट है, इन्हें भी आप देख लीजिए आप लोग। 6 नवंबर 1924 को गांधी जी ने स्वराज्यों और उनके विरोधी विरोधियों के बीच खाई को पाट दिया था और सी आर दास गांधी जी और मोतीलाल नेहरू ने एक संयुक्त बयान पर हस्ताक्षर किए और गांधी दास पैक्ट जिसे कहा गया। और इसमें स्वराज नेता स्वराजी नेता कांग्रेस के अभिन्न अंग के रूप में कांग्रेस के नेतृत्व में विधानमंडल में अपना काम करते रहेंगे। बेलगांव कांग्रेस अधिवेशन में इस निर्णय को मंजूरी दी गई थी। और आप सभी जानते हैं कि कांग्रेस के एक बार केवल अध्यक्ष बने हैं गांधी जी, वो था बेलगांव का कांग्रेस अधिवेशन। सेंट्रल सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में स्वराजियों ने साझा राजनीतिक मोर्चा बनाया और इसमें जिन्ना के नेतृत्व में उनके समर्थक उदारवादी व व्यक्तिगत रूप से कुछ विधायक जैसे मदन मोहन मालवीय भी शामिल थे।
स्वराजियों ने तीन बड़े मुद्दों को काफी जोर जोरदार ढंग से उठाया। स्वराज की स्थापना के लिए संविधान में परिवर्तन, नागरिक स्वतंत्रता की बहाली और देसी उद्योगों का विकास करने की बात कही। 16 जून 1925 को सी आर दास का की डेथ हो गई और जल्द ही इस पार्टी में ऐसे लोग घुस गए जो सत्ता में पद चाहते थे और सुधारों के समर्थक थे और M C Kelkar, M R Jayakar अन्य नेताओं ने इनका साथ भी दिया और लाला लाजपत राय और मदन मोहन मालवीय ने सत्ता में साझेदारी व सांप्रदायिकता के मुद्दे पर स्वराज पार्टी छोड़ दी थी। और मोतीलाल नेहरू ने पब्लिक सेफ्टी बिल 1928 को भारतीय गुलामी विधेयक नंबर एक की संज्ञा दी थी। और स्वराजियों की मांगों के परिणाम स्वरूप 1924 में सरकार ने 1919 के अधिनियम की समीक्षा के लिए मूडीमैन कमेटी की नियुक्ति की थी। और 1925 में आप देखेंगे मोतीलाल नेहरू ने स्कीन कमेटी की सदस्यता स्वीकार की और जो आप देखेंगे सेवा के तीव्र भारतीयकरण के लिए नियुक्त की गई थी। अब आप देखिए Simon Commission के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। तो आप देखेंगे संसद में स्वराजवादियों के कार्यों में यह पूर्णता सिद्ध हो गया था कि जो 1919 के संवैधानिक सुधार हैं एक पर्याप्त नहीं है। क्या है? पर्याप्त नहीं है। और जनता में यह भी यह भी भावना घर कर करती जा रही थी कि ब्रिटिश सरकार के खिलाफ दूसरे आंदोलन का समय नज़दीक आ रहा है। और इसी बीच आप देखेंगे ब्रिटिश सरकार ने संवैधानिक सुधारों के लिए एक शाही आयोग की घोषणा की थी। और चूंकि 1919 के 1919 के अधिनियम में यह पहले से ही ये पहले से ही वर्णित था कि 10 वर्ष के उपरांत 1919 के संवैधानिक सुधारों की प्रगति का अवलोकन करने के लिए ये आयोग का गठन किया जाएगा, यानी कि समीक्षा करने के लिए एक आयोग का गठन किया जाएगा। और इस बात का भी आश्वासन आश्वासन दिया गया था कि इस आयोग में भारतीयों को भी शामिल किया जाएगा। परंतु जब कमीशन भारत आया तो इसके सभी सदस्य अंग्रेज थे। हालांकि यह आयोग 1919 के अधिनियम के उन प्रावधानों के अनुरूप था जिसमें कहा गया था कि 10 साल बाद यानी कि उन्नीस सौ उनतीस में एक आयोग का गठन किया गया था किया जाएगा। परंतु ब्रिटिश सरकार ने 1927 में ही आयोग का गठन किया का प्रस्ताव किया और इस आयोग के अध्यक्ष आप देखेंगे सर जॉन साइमन थे और इसलिए साइमन आयोग के नाम से आप लोग इसे जानते हैं। इस आयोग में सात सदस्य थे जो सभी अंग्रेज थे। यानी कि आप देखिए वही हाल हुआ कि भारतीयों के बारे में फैसला लेना है और उसमें भारतीय सदस्यों को शामिल नहीं किया गया, तो आप देखिए वो कितना समझेंगे भारतीयों को, आप समझ सकते हैं। दिसंबर 1927 को मद्रास में हुए कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता एम ए अंसारी ने की थी, और Simon Commission के पूर्ण बहिष्कार का निर्णय लिया गया। मोहम्मद शफी के नेतृत्व में मुस्लिम लीग का एक गुट साइमन आयोग का समर्थक बन गया। मद्रास की जस्टिस पार्टी और पंजाब की यूनियनिस्ट यूनियनिस्ट पार्टी ने भी साइमन आयोग का समर्थन किया।
और 3 जनवरी 1928 को जिस दिन आयोग बंबई पहुंचा तो उस दिन पूरी बंबई में हड़ताल का आयोजन कर उसे काले झंडे दिखाए गए और साइमन वापस जाओ के नारे भी लगाए गए। लखनऊ में आप देखेंगे खली कुज, कुजमा और मद्रास में टी प्रकाशन में अनोखे अंदाज में आयोग का विरोध किया। लखनऊ में पंडित जवाहरलाल नेहरू और गोविंद वल्लभ भाई पंत को पुलिस ने लाठियों से पीटा। और 1927 में आप देखेंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू यूरोप की यात्रा करके लौटे थे और वे ब्रुसेल्स में आयोजित साम्राज्यवाद विरोधी बैठक में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व करने गए हुए थे। और कांग्रेस ने इस आधार पर इसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं है और भारत का राजनीतिक भविष्य बिना किसी भारतीय के तय हो, यह भारत के लिए अपमानजनक है, इसका विरोध किया था। और इस मुद्दे पर तेज बहादुर सप्रू का लिबरल फेडरेशन, हिंदू महासभा, जिन्ना के नेतृत्व वाली लीग के धड़े ने कांग्रेस का समर्थन किया था। और Simon Commission के विरुद्ध भारत में तीव्र प्रतिक्रिया हुई, इसका बहिष्कार पूरे भारत में जोर शोर से किया गया। और जितना ही तीव्र विरोध था उतना ही आप देखिए बर्मर इसका दमन था। और इस दमन के क्रम में पुलिस की लाठियों से घायल होने के बाद लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है। और Simon Commission की रिपोर्ट की अगर हम लोग देखें तो साइमन आयोग की रिपोर्ट 1930 में प्रकाशित हुई, जिसमें प्रावधान निम्नलिखित थे। इसमें प्रांतों के लिए पूर्ण उत्तरदायित्व शासन की सिफारिश की गई और इसमें पुलिस और न्याय का नियंत्रण भी मंत्रियों को हस्तांतरित कर दिया, जो विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी थे। और विधानमंडलों के लिए विस्तृत मताधिकार की सिफारिश की गई। केंद्रीय मंत्रिमंडल पर ब्रिटिश अधिकार और नियंत्रण जारी रखे जाए। भारतीय रियासतों से गहरे संपर्क के लिए एक अखिल भारतीय संघ की योजना का प्रस्ताव भी किया गया इसमें। और भारतीयों ने इसे सिरे एक से सिरे से अस्वीकार कर दिया, नकार दिया। और साइमन आयोग को नियुक्त करने वाले अनुदारपंथी भारत राज्य सचिव लॉर्ड बिर्किन हेड थे, हेड लगातार चुनौती दे रहे थे कि भारत सर्वसम्मति से संवैधानिक सुधारों के लिए कोई ठोस प्रस्ताव नहीं बना सकता है। और भारतीयों ने इस चुनौती को स्वीकार भी किया और मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक रिपोर्ट तैयार हुई, जिसे आप लोग Nehru Report के नाम से जानते हैं। चलिए अब हम लोग Nehru Report के बारे में बात कर लेते हैं, जो आपकी 1928 में आई हुई थी। और Simon Commission में किसी भारतीय के ना होने पर भारतीयों ने इस पर तीव्र प्रतिक्रिया व्यक्त की और कमीशन में किसी भारतीयों को ना लिए जाने के कारण सरकार ने बताते हुए कहा, एक तो भारतीयों में परस्पर मतभेद है, यानी कि आपसी में झगड़े बने हुए हैं, और दूसरी तरफ साइमन आयोग का गठन ब्रिटिश संसद द्वारा किया गया, जैसे जैसे ब्रिटिश संसद को अपनी रिपोर्ट देनी है और इसमें भारतीयों को शामिल करने का उचित नहीं बचता। और भारतीयों द्वारा प्रतिरोध किए जाने पर भारत के मंत्री लॉर्ड बिर्किन हेड ने इस पर इसी अवसर पर भारतीयों को चुनौती दी थी और क्या कहा था, उनने कहा कि एक ऐसा संविधान बनाए जिस पर सभी राजनीतिक राजनीतिक दल सहमत हों। भारतीयों ने इस चुनौती को स्वीकार किया और 2 फरवरी 1928 को दिल्ली में विभिन्न राजनीतिक दलों की एक सर्वदलीय बैठक बुलाई गई और इसमें सभी पार्टियों ने यह बात कही कि जब तक सरकार डोमिनियन स्टेट स्टेट्स देने का वायदा नहीं करेगी तब तक उससे कोई समझौता नहीं होगा। इसके बाद आप देखेंगे 19 मई 1928 को एक सर्वदलीय सम्मेलन बंबई में हुआ और जिसके जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर अंसारी ने की थी। और आप देखेंगे कि इस अधिवेशन में संविधान निर्माण करने के लिए एक समिति गठित की गई और जिसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू बनाए गए। इस समिति के सदस्य थे तेज बहादुर सप्रू, अली इमाम, शोएब कुरैशी, सुभाष चंद्र बोस, एम एस अने और M R Jayakar, N M Joshi और मंगल सिंह। जयकर के ने बाद में आप देखेंगे इस समिति से अपना नाम वापस ले लिया था और इस समिति को संविधान निर्माण के लिए 1 जुलाई 1928 के पहले तक का समय दिया गया था और इस समिति ने संविधान निर्माण से निर्माण से संविधान निर्माण से आप देखेंगे इसमें कि संविधान निर्माण से संबद्ध रिपोर्ट प्रस्तुत की और जिसे Nehru Report के नाम से आप लोग जानते हैं। समिति की जुलाई से जून से जुलाई तक 25 बैठकें हुई और इसके बाद आप देखेंगे 28 अगस्त 1928 को लखनऊ में सर्वदलीय सम्मेलन में इसकी रिपोर्ट प्रस्तुत की गई और जिसमें एक रिपोर्ट की पुष्टि कर दी गई और इसके बाद 22 दिसंबर से 1 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस तक एक सर्वदलीय सम्मेलन कलकत्ता में हुआ और जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर अंसारी ने की थी। इस सम्मेलन में अंतिम रूप से यह रिपोर्ट प्रस्तुत की गई और इस रिपोर्ट के मुख्य प्रावधान इस तरह से थे। तो इस रिपोर्ट के आप लोगों को मुख्य बिंदु आप लोगों को याद रखना है कि इस रिपोर्ट में था क्या क्या आखिर। तो भारत को डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा इसी प्रकार प्रदान किया जाए जैसा कि ब्रिटिश साम्राज्य ने कनाडा, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और आयरलैंड के स्टेटों को प्रदान किया है। संविधान में मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया जाए और इस समिति ने 19 मौलिक अधिकारों की सिफारिश की थी। अभी तो भी तो आप देखते हैं कि हमारा संविधान का भाग तीन आप लोग पढ़ते हैं, मौलिक अधिकारों की बात कर होती है। और आप देखें कि संविधान में मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया जाए और केंद्रीय विधान सभा के निचले सदन और प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्य निर्वाचित होंगे, लेकिन जहां मुसलमान अल्पमत में है वहां उनकी सीटें सुरक्षित रखी जाए और इसी प्रकार जहां हिंदू अल्पमत में है वहां उनकी सीटें सुरक्षित रखी जाए, लेकिन पंजाब और बंगाल में मुसलमानों के लिए स्थान सुरक्षित नहीं रहेंगे। आरक्षित स्थानों का निश्चय जनसंख्या के आधार पर निश्चित समय के लिए होगा और प्रत्येक पुरुष और स्त्री को 21 वर्ष की आयु होने पर मत देने का अधिकार होगा। अब आप देखते हैं कि 18 साल की बात होती है कि अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो आप लोग वोट दे सकते हैं। क्या कर सकते हैं? वोट दे सकते हैं। पहले 21 साल हुआ करती थी एज।
और आप देखेंगे सिंध और कर्नाटक प्रांत अलग बनेंगे। अन्य सभी अन्य नए प्रांतों का निर्माण भी भाषाई आधार पर ही होगा। और जिन विषयों पर केंद्रीय और प्रांतीय सरकारों को शासन का अधिकार होगा वे एक, एक ही, ही अनुसूची में शामिल होंगे। ये सभी आपकी Nehru Report के पॉइंट हैं, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग Nehru Report पर जो विवाद था उसे भी देख लीजिए। Nehru Report पर दो तरह की आपत्तियां आपत्तियां सामने आई थी। एक तो राष्ट्रवादियों का एक वर्ग नेहरू और सुभाष चंद्र के नेतृत्व में डोमिनियन स्टेट की जगह पूर्ण स्वतंत्रता की मांग किए जाने वाले बल पर बल दे रह, रहा था और बाद में इस वर्ग में कुछ शर्तों पर डोमिनियन स्टेट को अपनी सहमति प्रदान दी थी। और दूसरी आपत्ति मुस्लिम लीग की थी और उस पर सहमति नहीं बन सकी। लीग की आपत्ति सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को खत्म करने और अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास होने और मुसलमानों को केवल अल्पसंख्यक वाले राज्यों में आरक्षण मिलने के मुद्दों पर थी। और जिन्ना नेहरू ने जिन्ना ने Nehru Report से असंतोष व्यक्त करते हुए अपनी चौदह सूत्री फार्मूला के तहत प्रस्तुत की थी। और मोहम्मद अली जिन्ना ने इस रिपोर्ट की कई धाराओं पर आपत्ति प्रकट कर दी। और क्या कहा इन्होंने? मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्हें आप देखते हैं कि पाकिस्तान के बंटवारे के लिए भी जिम्मेदार माना जाता है। केंद्रीय विधानसभा में मुसलमानों को एक तिहाई स्थान दिए जाएं, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हों और संविधान संशोधन दोनों सदनों द्वारा तथा संयुक्त रूप से अस्सी प्रतिशत मतों के बिना नहीं संपन्न होगा। और जिन्ना के इस प्रावधान को स्वीकार नहीं किया गया और कालांतर में जिन्ना ने नाराज होकर अपना चौदह सूत्रीय फार्मूला प्रस्तुत कर दिया, जिसे जिन्ना प्रस्ताव के नाम से आप लोग जानते हैं। और अब हम लोग जिन्ना के चौदह सूत्रों को भी देख लेते हैं। एक क्या क्या थे इसमें, क्या क्या कहा गया था। राष्ट्रवादी मुसलमानों ने रिपोर्ट को स्वीकार कर लिया, किंतु जिन्ना ने नेहरू समिति के कई प्रावधानों पर अपना विरोध प्रकट किया और अपनी एक अलग योजना प्रस्तुत की, जिसके के प्रावधान इस तरह से थे। भारत में भारी भारत में भावी संविधान का स्वरूप संघात्मक होना चाहिए, जिसमें अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास होंगी। सभी प्रांतों को एक समान स्वायत्तता प्रदान की जाए। सभी प्रांतीय विधानसभाओं और अन्य सभाओं, संस्थाओं व अल्पसंख्यक समुदाय को पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया जाए। केंद्रीय विधानमंडल में मुसलमानों को कम से कम एक तिहाई स्थान प्रदान किए जाए और अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली के आधार पर ही प्रतिनिधित्व किया जाए। और किसी भी प्रांत के विभाजन में से पंजाब, बंगाल या पश्चिमोत्तर सीमा प्रांतों में मुसलमानों के बहुमत पर प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए।
समूह, सभी समुदाय को अपने धार्मिक विश्वास, उपासना, त्योहार, प्रचार, सम्मेलन, शिक्षा की पूर्ण स्वाधीनता होनी चाहिए। यदि कोई भी संप्रदाय या वर्ग किसी भी विधेयक पर तीन चौथाई मत द्वारा अपना विरोध प्रकट करे तो उसे नहीं पास होना चाहिए। सिंध को बंबई प्रांत से अलग कर देना चाहिए। सीमांत और बलूचिस्तान प्रांतों में सुधार किए जाने चाहिए। सभी सरकार सरकारी सेवाओं में मुसलमानों को उचित आरक्षण मिलना चाहिए। ये बातें कही गई थी और ये बातें आप लोगों को याद भी रखनी होगी। मुस्लिमों को उनकी संस्कृति, शिक्षा, भाषा, धर्म, व्यक्तिगत कानूनों की सुरक्षा के लिए पर्याप्त संरक्षण मिले। केंद्रीय अथवा प्रांतीय मंत्रिमंडल में कम से कम एक तिहाई मंत्री मुसलमान होने चाहिए। केंद्रीय विधानमंडल को संविधान में परिवर्तन का अधिकार तभी हो जब संघ की इकाइयां उसे स्वीकार कर लें। और जिन्ना के जो चौदह सूत्रीय मांगों को कांग्रेस ने स्वीकार नहीं किया और इसी बीच सरकार ने 31 दिसंबर 1930 तक दी गई तारीख को दी गई तारीख को आप देखेंगे कि भारत की पूर्ण स्वराज्य की मांग नहीं स्वीकार की और Nehru Report में पूर्ण स्वतंत्रता जैसी कोई बात नहीं की गई थी। जबकि 1927 के मद्रास अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वाधीनता का लक्ष्य पारित किया था और इस बात का तीव्र विरोध किया गया और नवंबर 1927 में ऑल इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की गई और इसके संस्थापक सुभाष चंद्र बोस और पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। और दिसंबर 1928 को कलकत्ता में कांग्रेस अधिवेशन होता है और जिसकी अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू ने की थी। और इस अधिवेशन में कांग्रेस का एक गुट डोमिनियन स्टेट्स स्टेटस का लक्ष्य पारित करवाना चाहता था, जबकि बोस और नेहरू का गुट कांग्रेस का पूर्ण स्वाधीनता का लक्ष्य पारित करवाना चाहता था। ये आप लोगों को बताया ना, मनभेद होना बुरी बात है, मतभेद होना बुरी बात नहीं है। आप देखिए कि नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू के ही मत क्या थे, मतभेद थे। आप देखिए विचारधारा अलग अलग देखी जाती थी। गांधी जी ने स्थित स्थिति को रख परख कर बुद्धिमानी से यह प्रस्ताव पास करवा लिया और कांग्रेस अपने मद्रास अधिवेशन में पारित पूर्ण स्वाधीनता के प्रस्ताव पर डटे रहे रहते हुए नेहरू कमेटी द्वारा पारित संविधान को स्वीकार करती है। और इसमें यह भी कहा गया कि सरकार 31 दिसंबर 1930 को यह स्वीकार नहीं करेगी तो कांग्रेस अहिंसक और असहयोग आंदोलन चलाएगी। अब गांधी जी ने गांधी जी को यह भी लगने लगा था कि नवीन जन आंदोलन का समय नज़दीक आ रहा है। उन्होंने इसके लिए रणनीति बनाने की भी शुरू कर दी थी और जल्दी भारत के इतिहास में एक सत्ता, एक ऐसा आंदोलन शुरू होने वाला था जो प्रथम दृष्टया बहुत साधारण दिख रहा था, परंतु ब्रिटिश शासन को बुरी तरह से झकझोरने वाला आंदोलन था। और नेहरू, आप लोगों को एक और बात बता दूं, पंडित मोतीलाल नेहरू, आप देखते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के पिता थे, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए, बाप बेटे थे। अब बात करते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की, जो आप देखते हैं 1930 से लेकर 1934 तक चला।
तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की पृष्ठभूमि तभी बन गई थी जब असहयोग आंदोलन को उसके चरम पर वापस ले लिया गया था। ना तो आंदोलन का उद्देश्य ही पूरा हुआ था और ना ही जनता ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध लड़ने का जोश खत्म हुआ था। पहले असहयोग आंदोलन की बात हो रही है। जनता के मन में यह बात बैठ गई थी कि असहयोग असहयोग का सरकार में दमन नहीं किया था और बल्कि यह तो कांग्रेस नेतृत्व के कारण रोक दिया गया था और इसे वे सरकार के ऊपर अपनी जीत के रूप में देखते थे और उसका आत्मबल बरकरार था। 1930 तक आते आते अन्य परिस्थितियों ने इसमें सहयोग किया और एक और आंदोलन की भूमिका तैयार की। आंदोलन की पृष्ठभूमि में के निर्माण में निम्नलिखित घटनाओं का योगदान भी रहा है, जैसे कलकत्ता अधिवेशन 1928। कलकत्ता अधिवेशन में नेहरू और सुभाष के नेतृत्व में Nehru Report पर गहरी आपत्ति जताई गई। ये लोग डोमिनियन स्टेट्स स्टेटस की जगह पूर्ण स्वाधीनता की मांग कर रहे थे और इन्होंने अपना विरोध जताने के लिए एक भारतीय स्वतंत्रता लीग का गठन भी कर लिया था। आप देखिए कि पिता के नाम पर कोई रिपोर्ट बनाई जाती है, बेटा उससे सहमत ना हो। आप समझ रहे हैं, ऐसा हमारा देश रहा है। आज के समय में देख लीजिए, आप पिता की किसी फैसले से असहमत होकर देखिए, घर से निकाल देंगे। दूसरी ओर गांधी और अन्य नेता इतनी जल्दी डोमिनियन स्टे, स्टेटस से पूर्ण स्वाधीनता की ओर नहीं बढ़ना चाहते थे। उनका विचार था कि सरकार को इसके लिए वक्त देना चाहिए और फिलहाल डोमिनियन स्टेटस पर ही सहमति बननी चाहिए और वे सरकार को दो वर्ष का समय देना चाहते थे। यानी कि गांधी जी ठंडा ठंडा करके खा रहे थे कि कुछ अभी मिले कुछ बाद में मिले, इस तरह से मिलता जाए। और एक आप देखिए धड़ा ऐसा था जो चाह रहा था कि एकाएक सब कुछ मिल जाए। किंतु आप देखेंगे युवा राष्ट्रवादियों के दबाव में अंततः तय हुआ कि सरकार को एक वर्ष का समय दिया जाए और यह संकल्प लिया गया कि यदि सरकार इस बीच डोमिनियन स्टेटस का संविधान जारी नहीं करती तो लाहौर में होने वाले अगले अधिवेशन में कांग्रेस पूर्ण स्वाधीनता को अपना लक्ष्य घोषित कर उसके लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाएगी। यानी कि दोनों धड़ों के बीच समझौता हो जाता है। फिर आप देखेंगे सरकार का रुख, अड़ियल रुख। वायसराय ने कलकत्ता अधिवेशन के प्रस्ताव की उपेक्षा करते हुए कहा कि भारत के राजनीतिक विकास के लिए के सभी सूत्र 1917 की घोषणा में निहित हैं और उसी में डोमिनियन स्टेट स्टेटस की प्राप्ति भी जुड़ी हुई है। उन्होंने कहा कि साइमन आयोग की सिफारिशें आने के बाद वायसराय की यह घोषणा अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में हुई, जबकि Simon Commission रिपोर्ट 1930 में आई थी। एक गोलमेज सम्मेलन बुलाया जाएगा जिसमें डोमिनियन स्टेटस के मुद्दे पर वार्ता भी की जाएगी, जिसे आप लोग गोलमेज सम्मेलन कहते हैं। दूसरी कांग्रेस दूसरी ओर कांग्रेस 1917 की घोषणा और उस पर आधारित 1919 का के सुधारों को पहले ही नकार चुकी थी। साथ ही वह चाहती थी कि साइमन आयोग की रिपोर्ट के आने के पहले ही गोलमेज सम्मेलनों में डोमिनियन स्टेटस के मुद्दे को सुलझा लिया जाना चाहिए। और कांग्रेस का यह भी चाहती थी कि जब गोलमेज सम्मेलन आयोजित हो तो चर्चा इस बात पर हो कि डोमिनियन स्टेटस कब दिया जाए, और बल्कि यह तय किया कर लिया जाए कि इसे लागू करने की योजना बना ली जाए।
और सरकार ने कांग्रेस के इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर, कर अड़ियल रवैया अपना लिया और इस सरकार ने कांग्रेस के इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया और राजनीतिक बंदियों को रिहा कर दिया जाए और गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का बहुमत में प्रतिनिधित्व हो। सरकार के अड़ियल रवैये ने आंदोलन की पृष्ठभूमि तैयार कर दी और अब यह स्पष्ट हो गया कि आंदोलन के अलावा कोई रास्ता नहीं रहा है। गोलमेज सम्मेलन के प्रति गांधी जी की आशंका देख लीजिए। Nehru Report पर जिस प्रकार से विभिन्न दलों के बीच मतभेद उभर के सामने आए तो उसे देखते हुए गांधी जी को गोलमेज सम्मेलन की सफलता पर संदेह भी था। उन्होंने महसूस किया कि ऐसे समय में जबकि भारतीय राष्ट्रीय दलों और राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में आपस में ही बुरी तरह फूट पड़ी हुई है, सम्मेलन में भाग लेना निरर्थक होगा क्योंकि अंग्रेज इस फूट का लाभ उठाएंगे और किसी ठोस निर्णय पर पहुंचकर असम, पहुंचना असंभव हो जाएगा। और गांधी जी चाहते थे कि ब्रिटेन से बातचीत तब की जाए जब भारतीय दलों के बीच एकता हो, और उनका विचार था कि एक बार जब आंदोलन आंदोलन आप देखें आरंभ होगा तो आंदोलन के ज्वार में सारे मतभेद भुला दिए जाए। आप सोचिए कि एक परिवार है, उस परिवार में ही फूट डली हुई है, तो आप देखिए दूसरे से आप समझौता कैसे करेंगे सामने वाले से, जब पूरे परिवार एक होकर मांगे अपनी एक रखेगा तभी तो बात की जा सकती है। इसके अलावा गांधी यह भी महसूस करने लगे थे कि अंग्रेज कांग्रेस के साथ छल कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने यह भी अनुमान किया कि आंदोलन से मिलने वाली सफलता गोलमेज सम्मेलन से मिलने वाली सफलता से कहीं ज़्यादा ही होगी, और उन्होंने सविनय अवज्ञा की बात शुरू कर दी। फिर आप देखते हैं कि आपका लाहौर अधिवेशन होता है। लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस तक सरकार को एक वर्ष का समय दिया गया, समय पूरा हो चुका था और कांग्रेस के ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। सम्मेलन में Nehru Report को पूरी तरह निरस्त घोषित कर दिया गया और सम्मेलन की आधी रात्रि को रावी नदी के तट पर कांग्रेस के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय स्वतंत्रता का प्रतीक तिरंगा झंडा फहराया और अधिवेशन में निम्नलिखित बातों पर सहमति बनी। ये कौन कौन सी थी? पूर्ण स्वराज अब कांग्रेस का प्रधान लक्ष्य होगा। गोलमेज सम्मेलन का बहिष्कार किया जाएगा। कांग्रेस कार्य समिति जब उचित समझे आंदोलन आरंभ कर सकती है। सदस्यों को कौंसिल चुनाव से दूर रहने और वर्तमान सदस्यों को पदत्याग करने का निर्देश दिया गया और यह तय हुआ कि 26 जनवरी 1930 को संपूर्ण राष्ट्र प्रथम स्वाधीनता दिवस मनाएंगे। और आप देखते हैं कि आज भी गणतंत्र दिवस के रूप में आप लोग 26 जनवरी को मनाते हैं। तो ये आप लोग देखिए लाहौर जो अधिवेशन हुआ था उनकी मुख्य मांगे हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात करते हैं गांधी जी की ग्यारह मांगे कौन कौन सी थी। हमेशा की तरह गांधी जी सरकार की को एक आखिरी मौका देना चाहते थे और यंग इंडिया में प्रकाशित एक लेख के द्वारा उन्होंने सरकार के सामने ग्यारह मांगे रखी और इकतीस जनवरी 1930 तक इसे पूरा न होने पर आंदोलन की चेतावनी दी। ये मांगें निम्नलिखित थी। यानी कि आपको बता दूं कि गांधी जी हर तरह से मौका देते थे कि अभी सुधर जाओ, अभी भी मौका है, अभी भी मौका है। लेकिन ये आप देखिए कि पूरी तरह से क्या थे ये पूरी तरह से आप देखिए कि वो बन चुके थे कि हम नहीं मानेंगे, हम नहीं मानेंगे बातें। इसमें लगान में आप देखिए पचास परसेंट की कमी की जाए, नमक कर समाप्त किया जाए, रुपए की विनिमय दर घटाई जाए, एक शिलिंग चार पेंस की जाए और रक्षात्मक शुल्क लगाकर विदेशी कपड़ों का आयात नियंत्रित किया जाए, तटीय यातायात रक्षा विधेयक पास किया जाए। ये गांधी जी की ग्यारह सूत्र मांगे हैं। सभी राजनीतिक बंदी रिहा किए जाएं, शस्त्र रखने का अधिकार दिया जाए, नस्ली नशीली वस्तुओं की बिक्री पर रोक लगे, सिविल सेवाओं और सेना में व्यय में पचास परसेंट की कटौती की जाए और गुप्तचर विभाग खत्म किया जाए या उस पर सार्वजनिक नियंत्रण हो, डाक आरक्षण बिल पास किया जाए। जब सरकार ने इन मांगों पर कोई ध्यान नहीं दिया तो फरवरी 1930 के अंत में गांधी जी ने नमक कानून का मुद्दा बनाकर आंदोलन छेड़ने का निर्णय लिया। और यहाँ से आपका शुरू होता है क्या, सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ होता है। गांधी जी ने अपनी ग्यारह सूत्री मांगों को ना माने जाने पर इरविन को एक पत्र लिखा, मैंने रोटी मांगी थी मुझे पत्थर मिला। ये भी कई बार पूछ लेता है कि ये किसने कहा था, गांधी जी ने कहा था, मैंने रोटी मांगी थी मुझे पत्थर मिला। इंतजार की घड़ियां समाप्त हुई और 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने साबरमती से अपने 78 समर्थकों के साथ चलकर 5 अप्रैल को गुजरात के एक समुद्री तट पर दांडी पहुंचे। इसे दांडी मार्च के नाम से आप लोग जानते हैं। ये 12 मार्च को शुरू हुआ था और आप देखेंगे 5 अप्रैल को ये पहुंच गए थे। और 6 अप्रैल को सुबह उन्होंने आप देखेंगे समुद्री जल से मुट्ठी भर नमक बनाकर उस नमक कानून का उल्लंघन किया था, जिसके तहत आम आदमी को नमक बनाने का अधिकार नहीं था। और 9 अप्रैल को उन्होंने जनता को ये निर्देश दिए थे। अब आप में से कई लोगों के मन में ये सवाल रहता है कि आखिर नमक ही क्यों लिया गया था, ये भी तो मायना रखता है। तो आपको बता दूं कि देखिए उस समय नमक किसी धर्म से नहीं जुड़ा हुआ था, आप समझ रहे हैं। वरना आप देखिए कि अगर जल लेते तो कुछ और जोड़ दिया जाता, सूर्य भगवान को मानते तो कुछ और जोड़ दिया जाता कि ये हिंदुओं से जुड़ा हुआ है, ये मुस्लिमों से जुड़ा हुआ है। नमक तो आप सभी जानते हैं कि सबकी ज़रूरत है, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, आप सभी जानते हैं इस बात को। 9 अप्रैल को उन्होंने क्या जनता को संदेश दिया, निर्देश दिए। देखिए गांधी जी हैं, दांडी मार्च। जहां भी संभव हो नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा जाए, यदि पर्याप्त शक्ति हो तो कर ना दिया जाए, स्थानीय नेता अहिंसा बनाए रखने की में सहयोग करें, स्कूल कॉलेज न्यायालयों का बहिष्कार किया जाए और सरकारी नौकरियों से त्याग पत्र दिया जाए, शराब अफीम विदेशी कपड़ों की दुकानों पर धरना दिया जाए, लोग घरों में चरखा चलाकर सूत कातें और खादी पहने।
और गांधी का यह निर्देश आंदोलन का कार्यक्रम था। जनता ने इस कार्यक्रम का व्यापक अमल किया। और तमिलनाडु में तंजौर के समुद्र तट पर चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने तिचिलापल्ली में से वेदारण्य की नमक यात्रा की थी। ये आप लोग जरूर याद रखा करिएगा, ये क्वेश्चन पूछ लेता है। मालाबार में नमक सत्याग्रह की शुरुआत वायकोम सत्याग्रह के नेता के किलप्पड़ ने कालीकट से पेन्नार तक नमक यात्रा की। और आंध्र प्रदेश के विभिन्न जिलों में नमक सत्याग्रह के मुख्यालय के रूप में काम करने के उद्देश्य से शिविरम स्थापित किए गए। तेरह वर्षीय युवा नागा महिला ने गोर्डेन लीव ने अपने नागा साथियों के साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन का पूरा समर्थन किया। और चौदह अप्रैल को नमक कानून तोड़ने के जुर्म में पंडित जवाहरलाल नेहरू की गिरफ्तारी की गई। और धरासना में 21 मई को सरोजिनी नायडू, इमाम साहब और गांधी जी के पुत्र मनिक मनीलाल के नेतृत्व में दो दो हजार स्वयंसेवकों को धार धरासना नमक कारखाने पर धावा बोलने से पूर्व लोहे की मुठ मुंठ वाली लाठियों से पीटा पीटा गया। और धरासना के भयानक रूप का उल्लेख अमेरिकी पत्रा पत्रकार मिलन ने अपने ब्यौरे में किया है। आप देखते हैं मुंठ, आप लोगों ने देखा होगा कि लाठी के आप देखिए कि एक सिरे पर आप देखिए कि लोहे के तार बांध दिए जाए और फिर उससे पिटाई की जाए। फिर आप देखें कि कर ना अदा करने के अभियान का मुख्य स्थल पूरी पूर्वी भारत था और जहां चौकीदारी के लिए कर अदा करने से लोगों ने मना कर दिया। उत्तर प्रदेश में कर ना दो, लगान ना दो का आंदोलन चलाया गया। आगरा और रायबरेली के जिले इस अभियान के मुख्य केंद्र थे। और आप देखें कि सविनय अवज्ञा आंदोलन में मुसलमानों की भागीदारी असहयोग आंदोलन की तुलना में नगण्य थी। और 1930 में आप देखेंगे 1930 के सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय ही उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत प्रांत के कवालियों ने गांधी जी को मंगल बाबा कहा था, तो ये भी याद रखिएगा। अब बात होती है आंदोलन की प्रकृति की। क्या? आंदोलन की प्रकृति की। गांधी जी द्वारा नमक कानून का उल्लंघन करने के बाद देश भर में इस कानून को तोड़ने का सिलसिला चला और इसके अलावा लोगों ने अपने स्थानीय समस्याओं के अनुसार सरकार के विरुद्ध अवज्ञा आंदोलन चलाया। और मसलन तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश में नमक कानून तोड़ा गया तो महाराष्ट्र, मध्य प्रांत, कर्नाटक में वन कानूनों का उल्लंघन किया गया। बिहार, बंगाल में चौकीदारी कर के विरोध में आंदोलन हुआ तो असम में कनिंघम सर्कुलर, इसके तहत छात्रों अभिभावकों को अच्छे आचरण का प्रमाण पत्र देना होता था, का उल्लंघन किया गया। गुजरात और संयुक्त प्रांत में भू राजस्व न अदा करने का आंदोलन हुआ।
चटगांव में सूरसेन और उनके साथियों ने शस्त्रागार का को लूटा। तो चटगांव से जुड़े हुए कौन थे? सूरसेन। पेशर में, पेशावर में खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में आंदोलन हिंसक होने के बाद लाई गई गढ़वाल रेजिमेंट के हिंदू सैनिकों ने अपने अफसरों की अयोग्या करते हुए मुसलमान आंदोलनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया और गफ्फार खान ने अपने खुदाई खिदमतगार संगठन के सदस्यों के साथ इस आंदोलन में अत्यंत सक्रिय रूप से भाग लिया। सोलापुर में मजदूरों ने पुलिस को खदेड़ कर एक सप्ताह तक वहां समानांतर सरकार कायम कर ली और इस प्रकार यह आंदोलन सारे देश में फैला और इसमें छात्रों, किसानों, मजदूरों, व्यापारियों, महिलाओं ने भी सक्रिय भाग लिया। और फिर आप देखते हैं कि गांधी इरविन समझौता होता है इसी बीच। ये 4 मई 1930 की बात है कि गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और इसके बाद सरकार एक तरफ आंदोलन का दमन कर रही थी तो दूसरी ओर समझौते का प्रयास भी कर रही थी। जुलाई 1930 में आप देखेंगे वायसराय ने डोमिनियन स्टेटस पर चर्चा के लिए गोलमेज सम्मेलन का प्रस्ताव रखा। हिंदू महासभा, मुस्लिम लीग, भारतीय रजवाड़े और दलित वर्ग के प्रतिनिधि ने इसमें भाग लिया। और आप देखेंगे 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक चलाए पहला गोलमेज सम्मेलन, किंतु कांग्रेस के सम्मेलन में भाग न लेने के कारण सम्मेलन असफल हो गया। तो आप समझ सकते हैं कि कांग्रेस इतनी मजबूत थी। कांग्रेस की तरफ से पहले पहले आपके गोलमेज सम्मेलन में किसी ने भाग नहीं लिया। और इस सम्मेलन का उद्घाटन ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज पंचम ने किया था और अध्यक्षता प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने की थी। ये दोनों नाम भी आप लोग याद रखिएगा। सरकार ने यह महसूस करते हुए गांधी और गांधी जी और कांग्रेस को लिए बिना किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सकता है। 25 जनवरी को गांधी और अन्य नेताओं को बिना शर्त रिहा कर दिया गया। और इसके बाद आप देखेंगे वायसराय और गांधी जी के बीच चली 15 दिन की वार्ता के बाद 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ। कब? 5 मार्च 1931 को। ये भी आप लोग याद रखिएगा, रख पाओगे या नहीं रख पाओगे। और समझौते की शर्तें क्या थी इसमें? तो इसमें आप देखें कि इसके तहत वायसराय लॉर्ड इरविन इस बात पर सहमत हुए कि हिंसात्मक अपराधियों के अलावा शेष राजनीतिक कैदी रिहा कर दिए जाएंगे और त्यागपत्र दे चुके सरकारी कर्मी नौकरी पर वापस लिए जाएंगे। समुद्र तट पर एक निश्चित सीमा के भीतर नमक बनाने की अनुमति दी जाएगी। आपातकाल के अध्यादेश वापस होंगे और दुकानों पर शांतिपूर्ण धरने की छूट होगी। जुर्मानों की वसूली स्थगित की जाएगी। जब्त की गई संपत्ति वापस की जाएगी। भगत सिंह को फांसी ना देने और पुलिस को ज्यादती की जांच कराने की को सरकार से सरकार ने नहीं माना। और यही आप देखते हैं गांधी जी को गलत ठहरा दिया जाता है कि गांधी जी चाहते तो उन्हें आप देखिए कि बचा सकते थे, लेकिन कहा जाता है गांधी जी ने कोशिश की थी। और आप देखेंगे एक तरह से आप देखें अब अंग्रेजी सरकार झुकने का काम करने लगी है। कांग्रेस की ओर से कांग्रेस की ओर से गांधी ने सरकार को वचन दिया कि अयोध्या आंदोलन वापस लिया जाएगा। कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी। कराची अधिवेशन मार्च 1931 देख लीजिए। 5 मार्च 1931 को संपन्न हुए गांधी इरविन समझौते को स्वीकृत स्वीकृति प्रदान करने के लिए 29 मार्च 1931 को कराची में कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन बुलाया गया और इस अधिवेशन में गांधी इरविन समझौते को स्वीकृति प्रदान की गई। और यह अधिवेशन इस बात के लिए जाना जाता है कि इसमें कांग्रेस ने मौलिक अधिकारों के साथ साथ आर्थिक कार्यक्रमों से संबंधित प्रस्ताव पास किया गया और इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को पहली बार परिभाषित किया गया। कहा गया कि जनता पर होने वाले शोषण को समाप्त करने के लिए राजनीतिक आज़ादी के साथ साथ आर्थिक आज़ादी आवश्यक है और राजनीतिक आज़ादी को मौलिक अधिकारों के द्वारा व्यक्त किया गया, आर्थिक आज़ादी को आर्थिक कार्यक्रमों के द्वारा। और मौलिक अधिकारों की मांग की बात करें तो मौलिक अधिकारों से जुड़े प्रस्ताव में निम्न अधिकारों की मांग की गई। अभिव्यक्ति एवं प्रेस की आज़ादी, वयस्क मताधिकार पर आधारित चुनाव, सभा और सम्मेलन आयोजित करने की आज़ादी, संगठन बनाने की आज़ादी, कानून के समक्ष समानता, राज्य का धर्मनिरपेक्ष स्वरूप, अल्पसंख्यकों और अन्य भाषण भाषा भाषियों की संस्कृति, भाषा लिपि की सुरक्षा, अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा, ये सभी शामिल थे। आर्थिक कार्यक्रमों से जुड़ा प्रस्ताव अगर आप देखें, आर्थिक कार्यक्रमों से जुड़े प्रस्ताव इस प्रकार थे। मजदूरों और किसानों को यूनियन बनाने की आज़ादी, लगान और मालगुजारी में उचित कटौती, आलापकर जोतों को लगान से मुक्ति, मजदूरों के लिए बेहतर सेवा शर्तें, महिला मजदूरों की सुरक्षा, महिला मजदूरों हेतु काम के घंटों की संख्या निर्धारित होना, मुख्य उद्योगों, परिवहन और खानों पर सरकारी स्वामित्व की बात कही गई। और इस प्रकार से कांग्रेस का कराची अधिवेशन उसकी मूल नीतियों को स्पष्ट करता है और कांग्रेस की ये नीतियां उसके संपूर्ण संघर्ष एवं आज़ादी के बाद बाद के संविधान में देखी जा सकती हैं। अन्य प्रस्ताव भी देख लीजिए। गांधी इरविन समझौते को मंजूरी दी गई। अहिंसा के सिद्धांत में आस्था व्यक्त करते हुए क्रांतिकारियों के बलिदान की प्रशंसा की गई। भगत सिंह आदि को छह दिन पहले फांसी दी गई थी। इसमें पूर्ण स्वराज के लक्ष्य को दोहराया गया। ठीक है, फिर आप देखते हैं कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन होता है, इसे भी आप लोग देखिएगा। ये सात सितंबर 1931 से एक दिसंबर 1931 तक चलता है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी ने हिस्सा लिया। ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। तो पहले गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की तरफ से किसी ने भाग नहीं लिया और दूसरे गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया कांग्रेस की तरफ से। ठीक है, और गांधी जी एस एस राजपूता नामक जहाज से लंदन पहुंचे थे। कांग्रेस कार्य समिति की ओर से सदस्यों और सदस्य सरोजिनी नायडू भी इसमें भाग लेने गई थी। इसके साथ एनी बेसेंट भी थी। इन्होंने भारतीय महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया था। दक्षिणपंथी नेता विंस्टन चर्चिल ने ब्रिटिश सरकार की आलोचना करते हुए कहा कि वह सरकार देशद्रोही फकीर को बराबर का दर्जा देकर बात कर रही है।
और आप देखें द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में के समय रैमजे मैकडोनाल्ड ब्रिटेन के प्रधानमंत्री और दक्षिणपंथी प्रतिक्रियावादी सैमुअल होर भारत सचिव थे और विलिंगटन भारत के वायसराय बन चुके थे। तो इन तीनों नामों को याद रखिएगा। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन सांप्रदायिक समस्या पर विवाद के कारण पूरी तरह असफल हो जाता है और दलित नेता भीमराव अंबेडकर ने दलितों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की सुविधा की मांग की, जिसे गांधी जी ने अस्वीकार कर दिया। और भीमराव अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था, पहले में भी लिया था, दूसरे में भी, तीसरे में भी। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में मदन मोहन मालवीय और एनी बेसेंट खुद के खर्च पर हिस्सा ले लिया था इन्होंने। और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के समय फ्रैंक मॉरिस ने गांधी जी के बारे में कहा था, अर्धनंगे फकीर की ब्रिटिश प्रधानमंत्री से वार्ता हेतु सेंट जेम्स पैलेस की सीढ़ियां चढ़ने का दृश्य अपने आप में अनोखा और द्रव्य प्रभाव उत्पन्न करने वाला था। और इसको लेकर कई बार आप देखते हैं, कहानी भी आप लोगों ने पढ़ी होगी चर्चित, कि जब गांधी जी मिलने गए तो आप देखिए कि एक तरह से क्या गए थे, फटे हुए कपड़ों में गए हुए थे, केवल धोती लपेटे हुए थे। तो आप सोचिए कि उनसे वहाँ के एक तरह से राजा कह लीजिए आप लोग, उन्होंने पूछा कि कोट पैंट में क्यों नहीं आए, तो कहते हैं गांधी जी ने बड़ा अच्छा जवाब दिया कि हमारे देश को तुमने नंगा कर दिया, कपड़े छीन लिए। तो ये भी चर्चित घटनाएं रही हैं। और आप देखेंगे क्या देखेंगे और फिर उसके बाद आप देखें सविनय अवज्ञा का द्वितीय चरण शुरू होता है। गांधी इरविन समझौते 5 मार्च 1931 से अयोध्या आंदोलन का पहला चरण समाप्त हुआ था और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया। इससे कांग्रेस की मुख्य मांगों पर कोई समझौता न होने से सम्मेलन असफल हो जाता है। और 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक और इसके पश्चात गांधी ने दोबारा सविनय अवज्ञा आंदोलन की आरंभ करने की घोषणा की। गांधी जी को पुनः गिरफ्तार कर लिया गया। 4 जनवरी 1932 की ये घटना है। और फिर आप देखेंगे कि जनता ने व्यापक फिर से व्यापक प्रदर्शन किया और पहले 4 महीने में ही 30,000 से ज़्यादा लोग जेल भेज दिए गए और सरकार के निरंतर दमन से आंदोलन कमजोर होता गया। और अप्रैल 1934 में गांधी जी ने आंदोलन वापस लेने की घोषणा की। अब सविनय अवज्ञा आंदोलन की भी कुछ सीमाएं हैं, इन्हें भी देख लीजिए। आंदोलन अपने पूर्ण स्वाधीनता के लक्ष्य को नहीं पा सका और यहाँ तक कि सरकार ने डोमिनियन स्टेटस भी नहीं दिया। गांधी इरविन समझौता कांग्रेस के लिए एक कांग्रेस के लिए एवं साथ ही आंदोलन के लिए भी नुकसानदेह साबित हुआ। गोलमेज सम्मेलन में जाने और वहां से खाली हाथ लौटने तक आंदोलन धीमा पड़ गया था। और मुसलमानों का इस आंदोलन से दूर रहना कुछ स्थानों जैसे पश्चिमोत्तर प्रांत को छोड़कर जहां खान अब्दुल गफ्फार खान ने आंदोलन छेड़ा था, आंदोलन की एक अन्य सीमा थी। बहुत सारा आप देखिए मुसलमान इनसे दूर रहे थे। सरकार ने इस मतभेद का फायदा उठाते हुए अड़ियल रवैया अपनाया और आंदोलन के पूर्व गांधी द्वारा रखी गई ग्यारह सूत्री मांगे आंदोलन के उद्देश्य से कतई मेल नहीं खाती थी और स्वाधीनता भारत के स्वाधीन भारत के लिए किसी ठोस आर्थिक कार्यक्रम का अभाव लोगों के सामने कोई आदर्श लक्ष्य नहीं रख सका और विशेषता किसानों एवं मजदूरों के संदर्भ में। और फिर आप देखें कि कांग्रेस के नेतृत्व ने जनता की क्रांतिकारी शक्ति से अधिक ब्रिटिश साम्राज्य की सदाशयता पर यकीन किया, सदाशयता पर यकीन किया और सरकार के ढोलमोल रवैये के बाद भी गोलमेज सम्मेलन से उम्मीद की गई थी, उसमें भाग लेने के लिए आंदोलन को स्थगित कर दिया गया था। और गांधी इरविन समझौते ने में गांधी की ग्यारह सूत्री मांगों में से कोई भी मांग पूर्णता नहीं मांगी गई थी और गांधी सर, सरकार से भगत सिंह को होने वाली फांसी भी नहीं रद्द करवा सके थे। भगत सिंह को तेईस मार्च को फांसी होनी थी, जबकि समझौता पाँच मार्च को हो गया था। और यहाँ तक कि सरकार ने पुलिस द्वारा की गई ज्यादतियों की जांच की बात भी नहीं स्वीकार की थी। और अंततः आप देखेंगे उन्नीस सौ चौंतीस तक आते आते जनता की आंदोलन की क्षमता भी क्षीण कमजोर होने लगी थी और गांधी जी को यह महसूस भी हो रहा था आंदोलन को और लंबा नहीं खींचा जा सकता है और उन्होंने उन्नीस सौ चौंतीस में इस आंदोलन को वापस लेने की घोषणा कर दी। एक बार फिर कांग्रेस में विराम काल कालीन रणनीति को लेकर विवाद शुरू हो गया। इसी बीच आप देखें ब्रिटिश सरकार ने उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम भी जारी किया। इस बार गांधी जी ने इस स्थिति को समझते हुए चुनाव में हिस्सेदारी के लिए कांग्रेस को अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी। तो ये भी रहा। इसका मूल्यांकन महत्व उपलब्धियां देखें अगर हम लोग, तो इस आंदोलन का महत्व सर्वप्रथम इसकी व्यापकता में दिखता है और पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत से बंगाल तक और तमिलनाडु से असम तक इस आंदोलन की लहर थी, फैली थी। आंदोलन के द्वितीय चरण में यह कश्मीर की रियासत में भी फैला था। संयुक्त प्रांत हो, मध्य प्रांत हो, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक आदि सभी प्रांतों में आंदोलन उग्र रूप में फैला था। जनता ने आंदोलन के लिए निर्धारित कार्यक्रम का दृढ़ता से पालन किया। छात्रों ने स्कूल और कॉलेज छोड़े, वकीलों ने अदालतों का बहिष्कार कर दिया, सरकारी सेवकों ने नौकरी छोड़ दी, विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई, प्रदर्शन, जुलूस, सभाएं और हड़तालें विरोध प्रदर्शन के लोकप्रिय तरीके बन गए। केवल पहले चरण में आप देखें नब्बे हजार लोग जेल गए थे, एक बड़ी संख्या होती है। इस आंदोलन में असहयोग आंदोलन से आगे बढ़कर कर ना चुकाने का मुद्दा भी शामिल था, जो काफी लोकप्रिय हुआ। और संयुक्त प्रांत तो गुजरात में भू राजस्व ना देने का आंदोलन व्यापक रूप से चलाया गया। और इसके अलावा अयोध्या के अन्य तरीके भी अपनाए गए। वन कानूनों की अयोध्या, चौकीदारी कर की अयोध्या, असम में कनिंघम सर्कुलर की अयोध्या आदि द्वारा कुछ लोगों ने सरकार के प्रति विरोध भी प्रकट किया।
और इस आंदोलन का सामाजिक दायरा भी काफ़ी विस्तृत था। छात्र, किसान, व्यापारी आदि होते थे। आदिवासियों और महिलाओं की व्यापक भागीदारी भी देखी गई। कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रांत में वन कानूनों का उल्लंघन भी मुख्यतः आदिवासियों द्वारा किया गया था। शराब, अफीम, विदेशी वस्तुओं की दुकानों पर धरना देने में महिलाएं सदैव ही आगे रही हैं। एक विद्वान का विचार ये भी है, यदि इस आंदोलन से महिलाओं महिलाएं घर की चार चार दीवारी से बाहर निकली तो इस आंदोलन को सफल मानना चाहिए। मजदूरों ने इस आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाई। सोलापुर में पुलिस के साथ संघर्ष कर उन्होंने एक हफ्ते तक समानांतर सरकार भी बना ली थी और गांधी जी की गोलमेज सम्मेलन में जाने का भी उन्होंने विरोध किया था, जो इस वर्ग में आ चुकी राजनीतिक परिपक्वता का परिचायक चायक था। इस आंदोलन का दायरा गांव के निरक्षर लोगों तक पहुंचा था। आप समझ सकते हैं। बंगाल में आप देखिएगा, बंगाल में इस के इस एक उच्चाधिकारी ने कहा, मुझे इस बात का बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि कांग्रेस को इस प्रकार निरक्षर गवार लोगों का भी सहयोग प्राप्त होगा। और इस आंदोलन ने देश में नई एकता, आत्मविश्वास और गौरव उत्पन्न किया। जनता ने गांधी इरविन समझौते को दो बराबर की ताकतों के बीच समझौते के रूप में देखा। इस आत्मविश्वास ने ही उन्हें भविष्य के संघर्ष की प्रेरणा दी। इस आंदोलन ने भारत सरकार को आर्थिक रूप से क्षति पहुंचाई। कपड़े का आयात एक घटकर एक तिहाई रह गया और अन्य आयातित वस्तुओं जैसे सिगरेट की खपत भी घट गई। शराब तथा भू राजस्व से होने वाली सरकारी आय भी कम हुई। एक बात और आपको बता दूं, देखिए इसमें क्लियर है, आप लोग याद रखिएगा, गांधी जी ने भी समझा और आप देखिए कि जहां जो समस्याएं हैं उसको लेकर विरोध किया गया लोगों के द्वारा, और लेकिन आज़ादी को ध्यान में रखते हुए, इसलिए आप देखिए सभी लोग जुड़ रहे हैं। वरना आप सोचिए कोई एक मुद्दा होता तो कभी एक ना होते। आप देखिए कहीं किसानों के मुद्दे हैं, कहीं आप देखिए आदिवासियों के मुद्दे हैं। सांप्रदायिक पंचाट और पूना समझौता 1932। ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने 16 अगस्त 1932 को विभिन्न संप्रदायों के प्रतिनिधित्व के विषय पर एक पंचाट जारी किया, जिसे सांप्रदायिक पंचाट कम्युनल अवार्ड अवार्ड के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इस पंचाट में पृथक निर्वाचन पद्धति को न न केवल मुसलमानों के लिए जारी रखा गया, बल्कि इन्हें इसे दलितों वर्गों पर भी लागू किया गया। और यहाँ भी आप देखिए फूट डालो कर फूट डालने की कोशिश कर रहे हैं। मुसलमानों, ईसाइयों, सिख, आंग्ल भारतीयों, महिलाओं के लिए पृथक निर्वाचन पद्धति की सुविधा प्रदान की गई, जो केवल प्रांतीय विधान मंडलों पर ही लागू थी। दलित वर्ग को पृथक निर्वाचन मंडल की सुविधा देने जाने के विरोध में महात्मा गांधी ने जेल में ही 20 सितंबर 1932 को आमरण अनशन शुरू कर दिया। मदन मोहन मालवीय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पुरुषोत्तम दास, सी राजगोपालाचारी आदि के प्रयत्नों से 26 दिसंबर 1932 को गांधी और अंबेडकर जी के बीच पूना समझौता होता है। गांधी जी क्या करते थे, उनकी कोई बात नहीं मानता था तो वो ही भूख भूख हड़ताल शुरू कर देते थे। लोग सोचते थे कि अब बात मान ली जाए, कहीं बापू चले ना जाए।
Poona Pact के अनुसार दलितों के लिए पृथक निर्वाचन व्यवस्था समाप्त कर दी गई और विभिन्न प्रांतीय विधानमंडलों में दलित वर्ग के लिए 148 सीटें आरक्षित की गई। दूसरे केंद्रीय विधानमंडल में 18 प्रतिशत सीटें दलित वर्ग के लिए आरक्षित की गई। और इस तरह से आप देखेंगे कि आपका ये चैप्टर भी कवर होता है। क्या होता है? कवर होता है। एक से दो बार आप लोग पढ़िए और निकल जाइएगा, मुझे नहीं लगता है कि कुछ समझने लायक नहीं है। और आप लोग NCERT जरूर पढ़िएगा। तो इस तरह से आपका राष्ट्रवादी आंदोलन और गांधी इस चैप्टर कवर होता है। अगली क्लास में हम लोग भारत में जो वामपंथी आंदोलन हुआ है उस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। आपके सवाल हो तो आप लोग पूछ सकते हैं और कोई सुझाव हो तो वो भी आप लोग दे सकते हैं। ठीक है, और पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे।